जय श्री गणेश दोस्तों, welcome to New Diamond Classes. मैं अर्जुन खरे आप सभी का आपके अपने YouTube channel New Diamond Classes में स्वागत करता हूं। सबसे पहले सभी लोग आ जाइए फ्रेंड्स, सभी को जय श्री महाकाल, ठीक है, जय हिंद। जल्दी से मुझे बता दीजिए आवाज आवाज सबको क्लियर आ रही है? ठीक है, थोड़ा सा नेट इशू हो गया था फ्रेंड्स, ठीक है, इसलिए क्लास थोड़ी सी एक दो मिनट लेट हो गई है। चलिए कोई बात नहीं, सभी लोग वीडियो को शेयर कर देंगे, ठीक है। आप सभी को पता भी है एक बजे हमारी डेली क्या लगती है, mpgk की क्लास लगती है, mpgk, GS और science की क्लास हमारी डेली लगती है। चलिए बहुत ही शानदार, mp police के लिए हम आपको पढ़ा रहे हैं ये तीनों सब्जेक्ट एक ही क्लास में, ठीक है, जिसका हम लोग हमके डेढ़ सौ प्लस क्वेश्चंस करेंगे हम एक ही वीडियो में। चलिए बहुत ही शानदार, जिसके आज चौथी क्लास है, जिसने पुराने वीडियोस नहीं देखे हैं, तीन क्लासेस डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, आप लोग देख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए बहुत ही शानदार, मोहित जी हेलो। चलिए यहाँ पे सभी लोग आ गए हैं, वीडियो को शेयर कर दिया होगा उम्मीद है। चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास को, आगे बढ़ते हैं। ये देखिए फ्रेंड, आपकी करंट अफेयर क्लास भी लगने लगी है, जिसका पहला लेक्चर हो चुका है, जिसने नहीं देखा डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, ठीक है। ये लगती है आपकी संडे टू संडे, हर संडे टू संडे नूतन मैम लेती है करंट अफेयर की क्लास, जो कि बोर्ड पर लेती है, ठीक है। लाइव क्लास लेती है ये बोर्ड पर, रात की नौ बजे लगती है, ठीक है फ्रेंड्स। बिल्कुल ओल्ड क्वेश्चन है, ये previous year paper question से vyapam के। रोहित जी हेलो, ठीक है। चलिए सभी लोग आ जाएंगे, ये वीडियो देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आपको। चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए दबा के, सभी लोग लाइक और एक बार शेयर कर दीजिए, सभी लोग एक बार लाइक और शेयर कर देंगे फ्रेंड्स। बिल्कुल धमाकेदार तरीके से क्लास को स्टार्ट करते हैं, कम समय में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन करने की कोशिश करेंगे हम लोग। चलिए सनीता जी बिल्कुल हेलो, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, क्योंकि आपको पता है कि हमें ज्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चंस करने हैं। सोनम जी हेलो, ठीक है, राखी जी हेलो। चलिए जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। नॉर्मल सा क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे बड़ा, ठीक है, दुनिया का सबसे बड़ा संयंत्र, ठीक है, दुनिया का सबसे बड़ा ऊर्जा स्टेशन 750 मेगावाट का, वो कहां पर है? 750 मेगावाट का, बिल्कुल रोहित यादव जी का यहाँ पे आंसर आते हुए, बिल्कुल यहाँ पे संगीता जी भी रीवा कह रही हैं, बिल्कुल जो लोग भी यहाँ पे ऑप्शन डी कह रहे हैं रीवा, बिल्कुल सही जवाब कह रहे हैं, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। यहाँ पे सचिन जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, रीवा इसका राइट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन आ गया, देखिए नॉर्मल नॉर्मल से क्वेश्चन है जो बार बार रिपीट होते रहते हैं आपके। मध्य प्रदेश राज्य कब अस्तित्व में आया था? मध्य प्रदेश राज्य कब अस्तित्व में आया था फ्रेंड्स?
पहले थोड़े थोड़े नॉर्मल क्वेश्चन से स्टार्टिंग करेंगे और फिर एक बहुत ही बड़े क्वेश्चन पे जाएंगे हम लोग, ठीक है। अच्छे अच्छे लेवल के क्वेश्चन करेंगे। बस आप लोग क्या करना है, हमारे साथ बने रहना है, क्योंकि आपको पता है तीनों सब्जेक्ट mpgk, gkgs और science तीनों क्लासेस एक ही वीडियो में मिलेगी आपको। mpgk, gkgs मैं पढ़ाऊंगा, करण सर आपको science पढ़ाएंगे। चलिए सभी लोग कह रहे हैं 1 नवंबर 1956, बिल्कुल सही कह रहे हैं, 1 नवंबर 1956 इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, ठीक है। इससे अलग हो गया कौन सा राज्य बना था भैया? बना था आपका छत्तीसगढ़, ठीक है, बिल्कुल। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। मध्य प्रदेश में कहां पर तानसेन संगीत उत्सव आयोजित किया जाता है? कहां पर किया जाता है तानसेन उत्सव? जल्दी से बताएंगे तानसेन कहां पर आयोजित किया जाता है? ये देखिए रोहित जी कह रहे हैं ग्वालियर, सचिन जी कह रहे हैं ग्वालियर, बिल्कुल। जो लोग भी कह रहे हैं रवि जी बिल्कुल ग्वालियर, जो लोग भी यहाँ पे ग्वालियर कह रहे हैं ऑप्शन बी बिल्कुल सही कह रहे हैं, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। तानसेन मतलब ही ग्वालियर, ठीक है, इस तरीके से याद रख सकते हैं आप लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। इनमें से मध्य प्रदेश का झीलों का शहर किसे कहा जाता है? भैया ये तो सभी लोग जानते हैं झीलों का शहर किसे कहा जाता है। बहुत ही नॉर्मल सा क्वेश्चन है, झीलों का शहर किसे कहा जाता है? बहुत ही शानदार। देखिए राखी जी, रोहित जी, संगीता जी, सचिन जी, रवि जी, जो लोग भी कह रहे हैं भोपाल, बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। प्रियंका जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, भोपाल इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। इनमें से मध्य प्रदेश का कौन सा क्षेत्र एनटीपीसी थर्मल पावर प्लांट स्थित है? जल्दी से बताएंगे, एनटीपीसी का थर्मल पावर प्लांट स्थित है कहां पर है, इनमें से कौन सी जगह में? बिल्कुल नीता जी बिल्कुल सही कह रही हैं आप, भोपाल, ठीक है, उसका राइट आंसर था। इसका आंसर बताइए क्या होगा? बिल्कुल देखिए जो लोग भी रोहित जी कह रहे सिंगरौली, जो लोग भी यहाँ पे कह रहे सिंगरौली, बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा सिंगरौली, ठीक है। इसको ऊर्जा राजधानी, मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी कहा जाता है, ध्यान रखिएगा, मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी कहा जाता है किसको? सिंगरौली को। चलिए अगले क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पे। इनमें से सतपुड़ा की रानी किसे कहा जाता है? सतपुड़ा की रानी किसे कहा जाता है फ्रेंड्स, जल्दी से बताएंगे। सतपुड़ा की रानी किसे कहा जाता है? बिल्कुल देखिए जो लोग भी यहाँ पे कह रहे हैं, ठीक है, पचमढ़ी, पचमढ़ी बिल्कुल सही कह रहे हैं, पचमढ़ी इसका राइट आंसर होगा। बिल्कुल संगीता जी बिल्कुल पचमढ़ी आप बिल्कुल सही कह रही हैं, पचमढ़ी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। पंकज जी बिल्कुल, प्रियंका जी, सचिन जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप लोग, पचमढ़ी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि भैया मध्य प्रदेश में इनमें से वह कौन सा मैदान है जहां सचिन तेंदुलकर ने ओडीआई में नाबाद शतक बनाया था? जल्दी बताइए। दोहरा शतक बनाया था, जल्दी से बताएंगे, दोहरा शतक बनाया था, कौन सा स्थान है?
जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर। यहाँ पे देखिए रोहित यादव जी कह रहे हैं कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम ग्वालियर, बिल्कुल सही जवाब है यहाँ पे रोहित जी का। ठीक है, कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम ग्वालियर इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए। ठीक है, बिल्कुल संगीता जी, प्रियंका जी, कब बनाया था, कब बनाया था, कौन से सन में बनाया था, जल्दी से बताएंगे। विकास जी बिल्कुल सही कह रहे हैं, सोनम जी, सभी लोग यहाँ पे बिल्कुल सही कह रहे हैं, कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम ग्वालियर इसका राइट आंसर होगा। फटाक से बताएंगे कब बनाया था। ठीक है, कब बनाया था? बिल्कुल देखिए यहाँ पे रवि वर्मा जी का बिल्कुल राइट आंसर आते हुए यहाँ पे रवि वर्मा जी बिल्कुल सही बता रहे हैं, 2010 में बनाया था। सचिन तेंदुलकर जी ने अपना, ठीक है, दोहरा शतक कब बनाया था? 2010 में बनाया था, मध्य प्रदेश के कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम ग्वालियर में। चलिए बहुत ही शानदार, आप सभी को पता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। निम्नांकित में से कौन सा प्रपात मध्य प्रदेश में स्थित है? जल्दी से बताएंगे कौन सा फॉल्स है जो मध्य प्रदेश में स्थित है, कौन सा है फ्रेंड्स? बहुत ही नॉर्मल सा क्वेश्चन है ये वाला। यहाँ पे सभी लोग कह रहे हैं धुआंधार, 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 और बिल्कुल सही जवाब जो लोग भी कह रहे हैं धुआंधार जलप्रपात, ठीक है, धुआंधार प्रपात, बिल्कुल ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। ये मध्य प्रदेश में। अगर ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए तो समझ जाना पूरी कायनात चाह रही है कि आपका एग्जाम निकल जाए। केवल आप ही थोड़ा सा बस आपको क्या करना है, वहां पे ध्यान देना है, ज्यादा ओवर एक्साइटेड नहीं होना है, ठीक है, ज्यादा भावनाओं में नहीं बह जाना है, ठीक है। चलिए जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। मध्य प्रदेश का उच्च न्यायालय का प्रमुख न्यायपीठ स्थित है कहां पर है, जल्दी से बताएंगे कहां पर है फ्रेंड्स? बिल्कुल यहाँ पे देखिए सभी लोग आंसर बता रहे हैं। अरविंद जी कह रहे हैं जबलपुर, रोहित जी कह रहे हैं जबलपुर, अंकुर जी बिल्कुल जबलपुर कह रहे हैं, संगीता जी, जो लोग भी यहाँ पे जबलपुर कह रहे हैं ऑप्शन सी बिल्कुल सही कह रहे हैं, जबलपुर इसका राइट आंसर होगा। चलिए ये तो पता है हमें, जबलपुर को हमारी सांस्कृतिक राजधानी कहते हैं, ठीक है, सांस्कृतिक राजधानी, संस्कृत राजधानी और सांस्कृतिक राजधानी में दोनों में अंतर है, ये बात ध्यान रखिएगा। संस्कृत राजधानी हमारी है उज्जैन, ठीक है, संस्कृत राजधानी और सांस्कृतिक राजधानी, ठीक है, सांस्कृतिक राजधानी कौन सी है? जबलपुर। ये आपको ध्यान रखना है, हमेशा स्टूडेंट इसमें कंफ्यूज रहते हैं। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, आप सभी को ये चीजें ध्यान रखनी है। और दो खंडपीठ और न्यायालय के दो खंडपीठ है वो कौन कौन से शहर में है, जल्दी से बताएंगे। जो उच्च न्यायालय के खंडपीठ है दो कौन कौन से शहरों में है मध्य प्रदेश के? बहुत ही नॉर्मल सा क्वेश्चन है, जल्दी से बताएंगे।
बिल्कुल यहाँ पर देखिए राठौर जी का, यादव जी का, भारती जी का, पटेल जी का, उनने बिल्कुल सही बताया, इंदौर और ग्वालियर, ठीक है। और भोपाल में तीसरा खोलने की खुलने वाला है कौन सा तीसरा जो कि भोपाल में खुलेगा? तीसरी खंडपीठ कहाँ खुलेगी? भोपाल में। जी तो बोलेंगे सर आप खुलेगा खुलेगा तो ऐसे बोल रहे हैं जैसे कोई शॉपिंग मॉल हो, ठीक है। चलिए, जलीय घोल के अम्लता और क्षारता को दिखाने वाला सांख्यिकी मापन क्या होता है? ठीक है, एसिडिटी और बेसिसिटी, ठीक है, किस किसके माध्यम से दिखाते हैं? ये देखिए यादव जी बिल्कुल, मारन जी, रघुवंशी जी, जो लोग भी यहाँ पे कह रहे हैं भैया पीएच पीएच बिल्कुल सही कह रहे हैं, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। ये क्वेश्चन science में भी पूछा जा सकता है, आपके जीके में भी पूछा जा सकता है। चलिए कंचन जी बिल्कुल सही कह रहे हैं, सचिन जी आप भी बिल्कुल सही कह रहे हैं, पीएच उसका राइट आंसर है। पतखेड़ा का सारणी कोयला खदान मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? किस जिले में स्थित है? फिर बिल्कुल सही कह रहे हैं दुधवी जी आप भी, कंचन जी आप भी। चलिए पाताखेड़ा का सारणी कोयला खदान मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? जल्दी से बताएंगे किस जिले में स्थित है? बिल्कुल जो लोग भी यहाँ पे कह रहे भैया बेतवा, बेतवा, ठीक है, बैतूल, जो लोग भी कह रहे बैतूल बिल्कुल सही कह रहे, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, बैतूल इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। सेवन स्टडी जी बिल्कुल, विकास पटेल जी बैतूल इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही शानदार तरीके से फटाफट फ्रेंड्स कमेंट करेंगे, ठीक है। मध्य प्रदेश के अलीराजपुर जिले का निर्माण किसके बंटवारे के बाद हुआ? मतलब कौन से जिले से अलग होकर अलीराजपुर बना? सिंपल सी लैंग्वेज में पूछ रहा है आपसे वो, जल्दी से बताएंगे कौन से जिले से अलग होकर अलीराजपुर बना। आप सभी लोग कह रहे हैं भैया झाबुआ, झाबुआ, झाबुआ से अलग होके बना, झाबुआ से अलग होके बना, ठीक है, बिल्कुल सही जवाब है, झाबुआ से अलग होके बना, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है, ठीक है। बिल्कुल अरविंद जी, पिंटू खान जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ जाते हैं। असलम शेर खां किस खेल से संबंधित? जल्दी से बताएंगे असलम शेर खां किस खेल से संबंधित है फ्रेंड्स? असलम शेर खां किस खेल से संबंधित है? बिल्कुल देखिए यहाँ पे सभी लोग आंसर करने लगे हैं, यादव जी बिल्कुल, रघुवंशी जी, भारती जी, जो लोग भी कह रहे हॉकी, बिल्कुल सही कह रहे हॉकी, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। एक बात मेरी ध्यान रख लीजिए, कभी कोई ऐसी स्पोर्ट्स से रिलेटेड चीज आ जाए जिसका आंसर आपको नहीं पता रहे तो भैया एक बात मैं आपको बता दूं, vyapam को केवल दो टेनिस, दो चीजों से बहुत प्यार है, हॉकी और क्रिकेट, ठीक है, हॉकी और क्रिकेट से बहुत प्यार है। अगर तुक्का भी लगाओ तो हॉकी और क्रिकेट में ही लगाना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगर आपको कभी नहीं पता हो उसका आंसर, सेम का सही पूरा नाम क्या है? जल्दी बताइए, फुल फॉर्म ऑफ सेम। आप लोग यूज तो करते हैं पर आपने कभी फुल फॉर्म पे गौर किया है? चलिए देखते हैं, ठीक है, आज देखते हैं क्या पहले, इससे पहले आपको ये चीज पता थी? जल्दी से बताएंगे।
सभी लोग कह रहे हैं यहाँ पे एबीसीडी कोई नहीं लिखेगा फ्रेंड, बाकी से सब लोग आंसर लिख रहे हैं, बिल्कुल वैसे ही लिखिए। यहाँ पे जो लोग भी कह रहे हैं बिल्कुल ये देखिए सेवन स्टडी जी ने बिल्कुल सही बताया है, सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल, ठीक है, सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं, इसको नोट कर लीजिएगा फ्रेंड, बहुत इंपॉर्टेंट है। इनमें से कौन सी झील भोपाल में स्थित नहीं है? नहीं है पूछा गया है, नहीं है। कौन सी झील भोपाल में स्थित नहीं है फ्रेंड, जल्दी से बताएंगे और फटाफट शेयर करते चलेंगे और लाइक करते चलेंगे। अगर वीडियो पसंद आ रहा है, क्वेश्चन पसंद आ रहे हैं, अगर पढ़ाने का अंदाज अच्छा लग रहा है, ठीक है, अगर थोड़ा सा भी इंटरेस्टिंग लग रहा है आपको वीडियो, तो वीडियो को लाइक करते चलिए और एंड में हम एंड तक हमारे साथ जुड़े रहिए, क्योंकि आपकी science की क्लास भी इसी के साथ करण सर कंटिन्यू लेंगे इसी वीडियो में। यादव जी बिल्कुल सही कह रहे हैं और एक नंबर की science की क्लास होगी, आपको मजा आ जाएगा, दिल गार्डन गार्डन हो जाएगा, ठीक है, जल्दी से बताइए। और जल्दी आपके लिए 5000 क्वेश्चन की सीरीज लेकर आने वाले हैं science की, पर वो इस चैनल पे नहीं आएगी, वो आपकी tricky ND classes, tricky ND classes पे लेकर आएंगे, जो कि नूतन मैम आपको पढ़ाएगी 5000 क्वेश्चन की सीरीज science की, ठीक है, ट्रिकी ND Classes पे रिकॉर्डेड वीडियो रहेंगे वो आपके, ठीक है। चलिए जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर। इनमें से कौन सी झील भोपाल में स्थित नहीं है? तो जो लोग भी कह रहे तवा जलाशय, बिल्कुल सही कह रहे, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए बहुत ही सही आंसर कर रहे हैं कंचन जी, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, तवा बांध होशंगाबाद में, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप लोग। जो लोग भी कह रहे हैं तवा बांध होशंगाबाद में, बिल्कुल सही कह रहे हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। नागरिकता अधिनियम अस्तित्व में कब आया था? जल्दी से बताएंगे, जल्दी से बताइए फ्रेंड्स, नागरिकता अधिनियम कब आया था? बहुत ही नॉर्मल सा क्वेश्चन है ये वाला, बिल्कुल जो लोग भी कह रहे हैं 1955, 1955 बिल्कुल सही कह रहे हैं, 1955 इसका राइट आंसर है, ठीक है, 1955 ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। इंटरनेशनल वुमेन्स डे बताइए होगा आपको सभी को, एक डे से क्वेश्चन आता ही आता है आपके एग्जाम में, तो फटाफट सभी लोग बता देंगे कि इंटरनेशनल वुमेन डे कब मनाया जाता है। बिल्कुल जल्दी से बताइए, इंटरनेशनल वुमेन डे कब मनाया जाता है फ्रेंड्स? बिल्कुल यहाँ पे जो लोग भी कह रहे हैं भैया 8 मार्च, 8 मार्च बिल्कुल सही कह रहे हैं, 8 मार्च ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन बी बिल्कुल प्रियंका जी, सचिन जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। कौन सा केरल का राज्य के नृत्य है? केरल का राज्य के नृत्य जल्दी से बताएंगे। केरल का राज्य नृत्य बिल्कुल शिवारे जी कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं, ठीक है।
जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर। बिल्कुल बिक्की मांझी जी का यहाँ पे राइट आंसर आते हुए कथकली, बिल्कुल कथकली इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए। ठीक है, देखिए केरला, केरला में भी लास्ट में ला आ रहा है और कथकली में भी लास्ट में ली आ रहा है। ठीक है, बिल्कुल कथक और कथकली में हमेशा कंफ्यूज हो जाते हैं, तो कथकली है केरल का, तो कैसे याद रखेंगे, इसमें भी ला आ रहा है केरल में और कथकली में भी ला आ रहा है। बाकी कथक है कहाँ का? उत्तर प्रदेश का। ठीक है, कथक कहाँ का है? उत्तर प्रदेश का है, बिल्कुल ध्यान रखिएगा। ठीक है, और तमिलनाडु का क्या है? कुचिपुड़ी। ठीक है, नहीं कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है फ्रेंड्स। ठीक है, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किस फिल्म की शूटिंग मध्य प्रदेश की की गई है? जल्दी बताइए। इनमें से कौन सी फिल्म? मैंने आपको बता दिया है कि बॉलीवुड से बहुत प्यार है vyapam को, हमेशा बॉलीवुड के क्वेश्चन पूछता है और मध्य प्रदेश में जो भी बॉलीवुड से रिलेटेड चीजें होती है वो तो जरूर पूछता है। तो इसमें से पूछ ली किसकी शूटिंग मध्य प्रदेश में हुई थी, जल्दी से बताएंगे। बिल्कुल कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश। चलिए बिल्कुल जो लिए सभी लोग कह रहे हैं यहाँ पे जोधा अकबर, जोधा अकबर, पिंटू खान जी का बिल्कुल राइट आंसर आते हुए और स्टडी जी का बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर आते हुए राजनीति, ऑप्शन डी, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा राजनीति। चलिए आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ठीक है, मेनी ओशन, पृथ्वी पर कितने महासागर हैं? नॉर्मल सा क्वेश्चन है, कितने महासागर है पृथ्वी पर? जल्दी से बताएंगे कितने महासागर है पृथ्वी पर। ठीक है, एबीसीडी मत लिखिए, पूरा ऑप्शन लिखिए फ्रेंड। सचिन जी, अरविंद जी, बिल्कुल पिंटू खान जी, जो लोग भी कह रहे हैं यहाँ पे पांच पांच पांच, बिल्कुल सही कह रहे हैं पांच, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। चलिए हैं, ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आ गया, लोकसभा की कुल क्षमता फ्रेंड्स जल्दी से बताएंगे क्षमता कितनी है? नॉर्मल सा क्वेश्चन है यहाँ पे, लोकसभा की कुल क्षमता कितनी है? जो लोग भी यहाँ पे आंसर कर रहे हैं भैया 545, बिल्कुल सही जवाब। जो लोग भी 545 कर रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं। ठीक है, कुल क्षमता कितनी है? 545। ठीक है, चलिए बिल्कुल 545 जो लोग भी कह रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं, 545 इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। ठीक है फ्रेंड, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमारा आगे अगला क्वेश्चन बहुत ही प्यारा है कि हृदय संबंधित समस्याओं का आकलन करने के लिए निम्न में से किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो कौन से यंत्र का प्रयोग किया जाता है फ्रेंड्स? ये देखिए, ये science में भी बनेगा क्वेश्चन और यहाँ पे gkgs में भी बन सकता है आपका, तो कुछ नहीं सह सकते, ये कहीं भी क्वेश्चन बन सकता है आपका।
चलिए बिल्कुल यहाँ पे सभी लोग आंसर कर रहे हैं, बिल्कुल सभी लोग कह रहे हैं ईसीजी, ईसीजी, ठीक है, ईसीजी जो लोग भी कह रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं, ईसीजी ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। ये देखिए फ्रेंड, मैंने आपकी लाइव क्लास ली थी मैथ्स की, जिसने नहीं देखी देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। और आज रात को भी 9 बजे लाइव क्लास है मैथ्स की, ठीक है, जिसकी भी मैथ्स पढ़नी है जिसको भी, तो वो आज रात को 9 बजे आ सकते हैं, ठीक है, मैथ्स की लाइव क्लास रहेगी। चलिए आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। मध्य प्रदेश के गेहूं में किस प्रसिद्ध नेता, ठीक है महू, सॉरी महू, ठीक है, महू में किस प्रसिद्ध नेता का जन्म हुआ था? जल्दी से बताएंगे, मध्य प्रदेश के महू में किस प्रसिद्ध व्यक्ति का जन्म हुआ था फ्रेंड्स, किस व्यक्ति का जन्म हुआ था जल्दी। बहुत ही नॉर्मल और बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है ये वाला। यादव जी कह रहे अंबेडकर, रघुवंशी जी कह रहे अंबेडकर, बिल्कुल जो लोग यहाँ पे अंबेडकर अंबेडकर कह रहे हैं, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर बिल्कुल सही कह रहे हैं, बाबा साहब अंबेडकर ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, ठीक है फ्रेंड्स। बिल्कुल गुर्जर जी, पटेल जी, भारती जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप लोग, और बाबा साहब अंबेडकर इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन आ गया भैया, निम्नलिखित में से कौन नवीकरण ऊर्जा स्रोत है, रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स है? जल्दी बताइए कौन है इनमें से, जल्दी से बताएंगे। बहुत ही नॉर्मल सा क्वेश्चन है वाला, एबीसीडी मत लिखिए, पूरा का पूरा ऑप्शन लिखिए फ्रेंड्स। बिल्कुल देखिए यहाँ पे आंसर आते हुए यादव जी, बिल्कुल जो लोग भी यहाँ पे कह रहे हैं भैया अपना सनलाइट, सूर्य का प्रकाश, बिल्कुल सही कह रहे हैं, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। विक्की मांझी जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, सनलाइट इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। मध्य प्रदेश के इन स्थलों में से किस स्थल को यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत स्थल के रूप में घोषित नहीं किया गया है? नहीं किया गया है, जल्दी से बताइए कौन है जो इसमें से मध्य प्रदेश का जिसको विश्व विरासत स्थल नहीं घोषित किया गया है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स यूनेस्को के द्वारा? बिल्कुल अस्थाना जी गुड आफ्टरनून, जल्दी से बताएंगे। चलिए जो लोग भी कह रहे भैया चंदेरी अशोकनगर, चंदेरी अशोकनगर कह रहे हैं कुछ लोग, बिल्कुल सही जवाब कह रहे हैं चंदेरी अशोकनगर, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, ठीक है फ्रेंड्स। बाकी भीमबेटका, सांची और खजुराहो ये तो आपके है ही यूनेस्को के विश्व धरोहर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ज्योतिर्लिंग, इनमें से भगवान महादेव कौन सा ज्योतिर्लिंग उज्जैन मध्य प्रदेश में स्थित है? सिंपल सी बात है भैया, उज्जैन में जो लिंग है उसको किस नाम से जाना जाता है, सिंपल से पूछ रहे हैं वो, जल्दी से बताएंगे, सभी को पता होगा, कोई गलती नहीं करेगा, ठीक है। बिल्कुल यहाँ पे देखिए जय महाकाल, बिल्कुल देखिए बाबा महाकाल, बिल्कुल बाबा महाकाल की नगरी, ठीक है, बिल्कुल उज्जैन, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। राठौर जी, खान जी, रघुवंशी जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप लोग। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
अगला क्वेश्चन आ गया अभी हमारा, में से मच्छर की जनित बीमारी नहीं है, नहीं है, जल्दी बताएंगे कौन सी बीमारी मच्छर से नहीं होती है? कौन सी बीमारी मच्छर से नहीं होती फ्रेंड्स? बिल्कुल जल्दी से बताएंगे कौन सी बीमारी मच्छर से नहीं होती है। यहाँ पे सभी लोग कह रहे हैं टाइफाइड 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 टाइफाइड। बहुत ही शानदार कंचन जी, सचिन जी, खान जी, बिल्कुल जो लोग भी कह रहे हैं टाइफाइड, बिल्कुल सही कह रहे हैं, टाइफाइड इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बिल्कुल अस्थाना जी टाइफाइड होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारा भैया, इनमें से गैर नवीनीकरण ऊर्जा संसाधन का उदाहरण नहीं है, जल्दी बताएंगे। नॉन रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्स नहीं है इसमें से कौन सा है वो? अभी ऊपर ही करके आए हैं, फिर से देखिए क्वेश्चन अलग तरीके से पूछ लिया, वही क्वेश्चन को इनने अलग तरीके से पूछ लिया है। जल्दी से, बिल्कुल सोलार एनर्जी जो लोग भी कह रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। सभी लोग वीडियो पसंद आ रहा है तो एक बार लाइक कर दीजिए फ्रेंड और शेयर कर दीजिए। सभी लोग एक बार धमाकेदार तरीके से शेयर कर दीजिए और जिसने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। देखिए बहुत कुछ आने वाला है आप लोगों के लिए, आपके एग्जाम के लिए, तो सभी लोग एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिए और वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जल्दी आपके लिए 5000 क्वेश्चन की सीरीज लेकर आने वाले हैं, science की 5000 क्वेश्चन की सीरीज, ठीक है, जो कि नूतन मैम आपको पढ़ाएगी ट्रिकी ND Classes पे, ठीक है। और mpgk की भी जल्दी लेकर आने वाला हूं मैं 5000 क्वेश्चन की सीरीज, ठीक है फ्रेंड्स। 5000 क्वेश्चन मतलब समझ रहे हैं, पूरे vyapam में नहीं आए होंगे, पूरे vyapam में जितने भी mpgk question है पूरे कवर करवा दूंगा मैं, वो सीरीज लेकर आने वाला हूं मैं जल्दी आप लोगों के लिए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दश अवतार विष्णु के दस अवतारों में से संबंधित है, ठीक है। दस अवतार की सूची भारत में धर्म और क्षेत्रों के आधार पर बदलती रहती है। निम्नलिखित क्षेत्रीय देवता दश अवतार के अवतारों में से एक नहीं माने जाते हैं। देखिए इतना क्वेश्चन उसने इसलिए लिख के दिया है कि आपका टाइम वेस्ट हो चुके। इसमें से बता दीजिए दस अवतार जो रूप थे, ठीक है, उनमें से कौन सा इनमें से नहीं है, नहीं है, जल्दी से बता दीजिए कौन सा नहीं है। बिल्कुल जल्दी होगी स्टार्ट, जल्दी कर दी जाएगी आपकी स्टार्ट, ठीक है। ट्रिकी ND Classes में स्टार्ट होगी वो, जो कि हमारा एक और नया चैनल है, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी, तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए सभी लोग कह रहे हैं, यहाँ पे सभी लोग अलग अलग आंसर कर रहे हैं। बिल्कुल नारद मुनि संगीता राठौर जी, बिल्कुल शानदार जबरदस्त जिंदाबाद, क्या बात है संगीता राठौर जी, बिल्कुल सही कह रहे हैं नारद मुनि, ठीक है। नारद मुनि कौन थे? इधर की बात उधर करना, बिल्कुल डी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। आपने सुना होगा नॉर्मल जीवन में लोग कहते हैं क्या नारद मुनि की तरह काम कर रहा है, इधर से उधर, इधर की उधर, इधर की बातें उधर की, उधर की बातें इधर कर रहा है, ठीक है, बिल्कुल।
चलिए अब क्वेश्चन देख लेते हैं। भोपाल गैस, सिंपल सा क्वेश्चन है भैया, भोपाल गैस त्रासदी दुनिया की औद्योगिक दुर्घटना है, ये रूप से जानी जाती है। 2 दिसंबर 1984 रात में घटित हुआ था। कीटनाशक बनाने वाली कौन सी कंपनी इस दुर्घटना के लिए जिम्मेदार थी? अब सीधी लैंग्वेज में पूछ लेता भैया, जो भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी उसमें कौन सी कंपनी, ठीक है, किस कंपनी के कारण हुई थी, नहीं पर हमें और कौन सी गैस हुई थी, ठीक है, सिंपल सा पूछ सकता है वो, जल्दी से बताएंगे। तो कौन सी कंपनी जिम्मेदार थी फ्रेंड्स? देखिए यहाँ पे सभी लोग एम आई सी, एम आई सी कर रहे हैं, मिथाइल आइसोसाइनाइड, मिथाइल आइसोसाइनाइड, यही आप गलती कर गए, यही गलती कर गए फ्रेंड, यही गलती कर गए। कैसे? बिल्कुल जैसे कि सुरेंद्र कुमार पटेल जी ने बिल्कुल पूरा आंसर पढ़ा है, क्वेश्चन पढ़ा है, यूनियन कार्बाइड, ठीक है, यूनियन कार्बाइड जो लोग भी कह रहे हैं ऑप्शन ए बिल्कुल सही कह रहे हैं। उसने पूछा कौन सी कंपनी, यही तो वो चाहता था vyapam, उसने कंपनी पूछी है तो यूनियन कार्बाइड इंडियन लिमिटेड, ठीक है। उसने अगर गैस पूछी होती तो आप लोग लगाते मिथाइल आइसोसाइनाइड, ठीक है, एम आई सी, बिल्कुल सोनम जी बिल्कुल, अस्थाना जी सही कह रहे हैं आप लोग, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भैया। मध्य प्रदेश में रजत जलप्रपात डैश में स्थित है, तो कहां पर स्थित है जलप्रपात, जल्दी से बताएंगे। रजत जलप्रपात कहां पर स्थित है? बिल्कुल बिल्कुल, रजत जलप्रपात कहां पर स्थित है? यहाँ पे बहुत ही नॉर्मल सा क्वेश्चन है ये वाला। जो लोग भी कह रहे भैया पचमढ़ी, बिल्कुल विक्की मांझी जी, सचिन जी, यादव जी, जो लोग भी कह रहे पचमढ़ी, ठीक है, पचमढ़ी जो लोग भी कह रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं, पचमढ़ी इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा पचमढ़ी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अमरकंटक डैश पर्वत श्रेणियों की सर्वोच्च ऊंचाई है, किसकी ऊंचाई है अमरकंटक, जल्दी बताएंगे कौन सी पर्वत श्रेणी की ऊंचाई है? बिल्कुल सुनीता जी बिल्कुल सही कह रही हैं आप, सोनम जी बिल्कुल, पटेल जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप लोग, जो लोग भी कह रहे हैं विंध्या बिल्कुल सही कह रहे हैं, विंध्या इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देश के क्षेत्र का लगभग दस परसेंट भाग मध्य प्रदेश से ढका हुआ है, जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारा, अगला क्वेश्चन इसका राइट आंसर बताइए जल्दी से। बिल्कुल जो लोग भी कह रहे हैं भैया दस परसेंट, दस परसेंट, दस परसेंट, बिल्कुल पटेल साहब बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा दस परसेंट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं, क्योंकि आप सभी को पता है हमें कम समय में ज्यादा क्वेश्चंस करने हैं। निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर मध्य प्रदेश में स्थित है? मध्य प्रदेश में देखिए आज के जो क्वेश्चन है वो नॉर्मल है पूरे, उसमें कोई ट्रिक की जरूरत ही नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इनमें कोई ट्रिक ही नहीं है, ये तो फैक्ट है, आपको तुरंत पता होना चाहिए बस, ठीक है, तुरंत पता होना चाहिए बस आपको ये छोटी छोटी चीजें, इसलिए मैं आज ये अच्छे अच्छे क्वेश्चंस लेकर आया हूँ ये आपके लिए।
चलिए सभी लोग इसलिए वीडियो को लाइक और शेयर करते चलिए, शेयर और लाइक करने में कोई कंजूसी नहीं छोड़ेगा, ठीक है फ्रेंड्स। ठीक है बिल्कुल, यहाँ पे देखिए सभी लोग कह रहे हैं, जो लोग भी कह रहे हैं यहाँ पे खजुराहो खजुराहो खजुराहो, तो मैं आपको बता दूं कि खजुराहो इसका राइट आंसर है, ए ऑप्शन इसका राइट आंसर है बिल्कुल। यहाँ पे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आ गया, देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एकमात्र इसरो केंद्र जो मध्य प्रदेश में स्थित है। तो इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ है? बेंगलोर में है। तो पर एक और इसरो का जो जिसकी प्रतिलिपि बोल सकते हैं आप लोग, वो मध्य प्रदेश में कहाँ पर है? जल्दी से बताएंगे मध्य प्रदेश में कहाँ पर है फ्रेंड्स। सभी लोग अलग अलग प्रकार के आंसर कर रहे हैं यहाँ पर, कुछ लोग मंदसौर कह रहे हैं बिल्कुल, यहाँ पे भारती जी, राठौर जी, अस्थाना जी, सभी अलग अलग। गोल्डन बॉय राजू कह रहे हैं भोपाल, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप गोल्डन बॉय राजू जी। प्रियंका जी यहाँ पे इंदौर कह रही हैं, अंकित जी कह रहे हैं इंदौर, पटेल साहब कह रहे हैं भोपाल। तो जो लोग भी यहाँ पे कह रहे हैं भैया भोपाल भोपाल भोपाल, बिल्कुल सही कह रहे हैं, भोपाल इसका राइट आंसर है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है फ्रेंड भोपाल। ध्यान रखिएगा वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसरो केंद्र मध्य प्रदेश में कहाँ पर है? तो भैया भोपाल में है, भोपाल में, क्योंकि मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल। कुछ भी चीज होगी सबसे पहले अगर बड़ी चीज होगी तो वो भोपाल में होगी, इस तरीके से याद रख सकते हैं आप लोग, ठीक है। मैग्नीज के खानों के लिए मध्य प्रदेश में निम्नलिखित में से कौन सा प्रसिद्ध है, कौन सा जिला प्रसिद्ध है, जल्दी से बताएंगे मैग्नीज के लिए मध्य प्रदेश में। देखिए इस प्रकार से क्वेश्चन आपको आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे, ठीक है। इसलिए क्या करिए, ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करिए, जिससे मैं और भी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस लेकर आऊँ आपके लिए, थोड़ा और मोटिवेट होकर पढ़ाऊँ, क्योंकि आप लोग जैसे जैसे रिस्पॉन्स करेंगे मेरी एनर्जी उसी स्पीड से बढ़ेगी, जैसे आपके कमेंट तेजी से बढ़ेंगे उसी स्पीड से मेरी, उसी स्पीड से मेरे बोल बढ़ेंगे, ठीक है। अगर आप लोग सुस्त हो जाएंगे तो कैसे काम चलेगा, इसलिए एक्टिव रहिए, थोड़ा सा शेयर करिए वीडियोस को, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़िए, जिससे आपको भी इंटरेस्ट आए पढ़ने में। जो लोग भी कह रहे बालाघाट, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं, बालाघाट। चलिए देखिए फ्रेंड, ये देखिए अभी क्वेश्चंस खत्म नहीं हो रहे, science की सीरीज स्टार्ट होने वाली है। देखिए पांच हजार प्लस एमसीक्यू सीरीज की जो नूतन मैम लेंगी, ठीक है। और अभी नहीं तो कभी नहीं, इसकी टैगलाइन बनाई गई है, मतलब अब नहीं पढ़ा तो कब पढ़ेंगे। दो महीने की मेहनत है, फिर जिंदगी भर का आराम है, ठीक है। दो महीने की मेहनत है बस, दो महीने के बाद आपकी भर्ती के लिए आप लोग तैयार हो जाएंगे। तो दो महीने बाद दिल लगा के मेहनत कर लीजिए और इधर उधर दुनियादारी से कोई मतलब नहीं, ठीक है। नेगेटिव एनर्जी से दूर रहिए, बस केवल दो महीने अपनी पढ़ाई पे ध्यान दीजिए आप लोग। किसी भी प्रकार से आप लोग किसी भी चीज का हेडेक नहीं लेना, बस पढ़ाई करते रहनी शांतिपूर्वक। इसलिए आपके पांच हजार की क्वेश्चन की सीरीज जो कि आपकी New Diamond Classes का सेकंड चैनल है ट्रिकी ND Classes, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वहां पे लगेगी ये क्लास। अगला क्वेश्चन आपके सामने बहुत ही प्यारा सा, मध्य प्रदेश विधानसभा में कितनी सीटें होती है?
जल्दी से बताइए फ्रेंड्स। बिल्कुल राजेंद्र भारती जी, नेगेटिव एनर्जी बुलाती है मगर जाने का नहीं, ठीक है, बुलाती है मगर जाने का नहीं। चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, जल्दी बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। बिल्कुल यहाँ पर स्टडी जी, भारती जी, राठौर जी, अस्थाना जी, सिंह साहब, बिल्कुल मांझी जी, पटेल जी, खान जी, जो लोग भी गुर्जर साहब बिल्कुल सही कह रहे हैं, दो हजार तीस इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया भैया हमारा, मध्य प्रदेश से भारत के उच्चतम न्यायालय के पूर्व मुख्य न्यायाधीश कौन थे? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, very very important question, very important question की लिस्ट में आएगा ये क्वेश्चन, अगर पूछा जाएगा तो बहुत ही अच्छा है, ठीक है। बिल्कुल जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं देखना चाहूंगा, अगर जिसने भी इसका आंसर किया है मैं उनका नाम स्पेशली लेना चाहूंगा, ठीक है। जल्दी देख लेते हैं कौन इसका एकदम राइट सौ पे सटीक आंसर करता है, ठीक है, जल्दी से बताइए। बिल्कुल यहाँ पे देखिए पिंटू खान जी का पहले आंसर आते हुए यहाँ पे बहुत ही शानदार पिंटू खान जी, मेरी तरफ से आपको एक सल्यूट है, ठीक है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है क्योंकि ये बहुत ही डीप वाला क्वेश्चन है। जस्टिस जे एस वर्मा इसका राइट आंसर है, ठीक है, जस्टिस जे एस वर्मा इसका राइट आंसर है फ्रेंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। यहाँ पे हमारा आ गया अगला क्वेश्चन, इनमें से सम्राट किस सम्राट ने प्रसिद्ध स्तूप कमीशन किया था? ठीक है, प्रसिद्ध स्तूप को कमीशन किया था, जल्दी बताएंगे। बिल्कुल धन्यवाद, जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। अब अशोक अशोक अशोक, कंचन जी, सुरेंद्र जी, स्टडी जी, मांझी जी, बिक्की जी, बिल्कुल जो लोग भी कह रहे हैं यहाँ पे, बिल्कुल अस्थाना जी, जो लोग भी अशोक अशोक कह रहे हैं, ऑप्शन ए बिल्कुल सही कह रहे हैं, अशोक इसका राइट आंसर होगा। बिल्कुल राजू जी सही कह रहे हैं आप लोग, अशोक इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग भारत में कहाँ स्थित है? देखिए मैंने कितनी बार बता दिया ओमकारेश्वर कहाँ पर है, ठीक है, आपने गाना भी सुना होगा, शिव अमरावती में, शिव अमृतवाणी, ठीक है, आपने सुनी होगी ना, तो उसमें ये बोलता है ओमकार ओमकार जपने लगा वो बालक, ठीक है, और बन गया ओमकारेश्वर, बिल्कुल ठीक है। कहाँ पर है वो? यहाँ पे सभी लोग कह रहे खंडवा, गुज्जर साहब कह रहे खंडवा, बिल्कुल पटेल साहब, यादव साहब, जो लोग भी कह रहे भैया खंडवा, ओमकारेश्वर खंडवा, बिल्कुल सही कह रहे खंडवा खंडवा इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर था फ्रेंड्स। कौन सी नदी पर है? ठीक है, नर्मदा नदी पर है ओमकारेश्वर, ठीक है, द्वीप जो है वो नर्मदा नदी पर है। मध्य प्रदेश अपने क्षेत्रफल के आधार पर कितने राष्ट्रीय श्रेणी में है? जल्दी बताइए, एरिया के हिसाब से क्या रैंक है मध्य प्रदेश की? एरिया के हिसाब से इंडिया में क्या रैंक है मध्य प्रदेश की, जल्दी से बताइए। बिल्कुल डर के आगे जीत है, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, उज्जैन इसका राइट आंसर है, ठीक है, उसका राइट आंसर उज्जैन था, नहीं उज्जैन नहीं था, ओमकारेश्वर खंडवा में है, ठीक है, उज्जैन में तो महाकालेश्वर है, उज्जैन नहीं होगा, खंडवा था उसका राइट आंसर। चलिए जल्दी बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा।
चलिए ये क्वेश्चन तो ऐसे हैं आपके, मतलब नॉर्मल वाले हैं जो आपको एकदम फ्री फोकट के नंबर देके जाएंगे। बिल्कुल यहाँ पे राजू जी सही कह रहे हैं आप लोग, ठीक है, राजू जी, सचिन जी, बिल्कुल सभी लोग सही कह रहे हैं। सेकंड नंबर ऑप्शन बी, और पहले नंबर पे कौन है फिर? राजस्थान। राजस्थान आपको ध्यान रखना है, एरिया के हिसाब से राजस्थान नंबर वन है, और पॉपुलेशन के हिसाब से नंबर वन कौन है? उत्तर प्रदेश। बिल्कुल। चलिए रिंकिया के पापा, ठीक है। चलिए द्रोणाचार्य ने एकलव्य से गुरु दक्षिणा में क्या बताइए? vyapam का लेवल देखिए आप, vyapam का मतलब कितना कॉमेडियन है vyapam, क्या पूछ लिया। द्रोणाचार्य ने एकलव्य से गुरु दक्षिणा में कौन सा अंगूठा मांगा था? अब बताइए कौन सा मांगा होगा, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए। थोड़ा बहुत महाभारत का ज्ञान भी होना चाहिए मतलब इसके लिए। सभी लोग यहाँ पे बता रहे हैं कौन से हाथ का अंगूठा मांगा था, जल्दी से बताएंगे। ऑप्शन लिखे देखिए, एबीसीडी कोई नहीं लिखेगा, सभी लोग देखिए बिल्कुल। देखिए यहाँ पे देखिए भारती जी कह रहे हैं दाहिने हाथ का, पटेल साहब कह रहे हैं गोल्डन बॉय कह रहे हैं, बिल्कुल जो लोग भी कह रहे हैं राइट थंब, यादव साहब कह रहे हैं, बिल्कुल जो लोग भी कह रहे हैं दाहिना अंगूठा राइट थंब, बिल्कुल सही कह रहे हैं, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे, जल्दी बताएंगे विश्व वन्यजीव दिवस कब मनाया जाता है? वाइल्ड लाइफ डे कब मनाया जाता है फ्रेंड्स? जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर। उम्मीद है वीडियो पसंद आ रहा होगा तो आप लोग शेयर कर रहे होंगे, और शेयर करने के साथ साथ वीडियो को लाइक भी कर रहे होंगे, और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर रहे होंगे, ठीक है। इसी प्रकार से आपको इतनी तेजी के साथ ही पढ़ाया जाता है फ्रेंड। देखिए कम समय में ज्यादा क्वेश्चन, बात सिंपल सा फंडा है, टाइम वेस्ट करने वाला नहीं है। बिल्कुल भारती जी कह रही है कि ठीक है, राजेंद्र भारती जी कह रहे हैं एक नंबर क्वेश्चन, बिल्कुल धन्यवाद राजेंद्र जी, ठीक है। जल्दी बताइए, सभी लोग कह रहे हैं चार मार्च, तीन मार्च, चार मार्च, तीन मार्च, तो बिल्कुल अभी मैं किसी का कमेंट देखना भूल गया ऊपर, जिसने भी बोला तीन मार्च, बिल्कुल सही कह रहे हैं, तीन मार्च ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, तीन मार्च इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे तीन मार्च। चलिए अगला क्वेश्चन आ गया भैया हमारा, ठीक है, ईरानी द्वारा, ठीक है, ईरानी द्वारा नाइनटीन थर्टी वन में निर्मित प्रथम भारतीय सवक चलचित्र का नाम बताइए। सिंपल सा क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है भैया, पहले बोलने वाली मूवी का नाम क्या है? जल्दी से बताइए, पहली बोलती फिल्म का नाम क्या है? ठीक है, पहली बोलती फिल्म का नाम क्या है फ्रेंड, जल्दी से बताएंगे। पहली बोलती फिल्म का नाम क्या है? आ, बिल्कुल यहाँ पे देखिए सभी लोग, कुछ लोग कह रहे हैं राजा हरिश्चंद्र, कुछ लोग आलम आरा कह रहे हैं, बिल्कुल जो लोग भी यहाँ पे आलम आरा कह रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं, आलम आरा इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स, ऑप्शन बी। देखिए मैं आपको बताता हूँ कैसे कैसे क्या इसका याद रखने का ट्रिक है, ठीक है, कभी नहीं भूलेंगे आप लोग। भैया पहली बात तो है आलम आरा, तो भैया आराम से बोलो, ये बन गई ट्रिक, क्या भैया आराम से बोलो, ठीक है। <coughs> आराम से बोलो तो आराम से बोलो, बोलो मतलब बोलने वाले, ठीक है। आलम आरा सबसे पहली मूवी पूछे तो भैया राजा हरिश्चंद्र, ठीक है, राजा हरिश्चंद्र गूंगी पिक्चर थी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। और पहली कलर मूवी पूछे, पहली कलर मूवी पूछे तो किसान कन्या, पहली कलर मूवी, पहले ब्लैक एंड व्हाइट बनती थी और गूंगी भी बनती थी, तो वो थी राजा हरिश्चंद्र। फिर व्हाइट कलर आया पर गूंगी तो थी, वो थी किसान कन्या। फिर आया भैया कलर भी आ गया और बोलने भी लगे, तो भैया आलम आरा, ठीक है, बिल्कुल सुनीता जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। चलिए आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित टाइगर रिजर्व से कौन सा मध्य प्रदेश में स्थित नहीं है? मध्य प्रदेश में स्थित नहीं है फ्रेंड, जल्दी बताइए कौन सा राइट आंसर है इसका। बिल्कुल अस्थाना जी आपका भी नाम लिया जाएगा, बिल्कुल सभी का नाम जितना हो सके मैं अपनी कोशिश करता हूँ, जितना मुझे लैपटॉप पे नाम दिख जाता है मैं सबका नाम ले लेता हूँ, ठीक है। चलिए स्टडी जी यहाँ पे सही कह रहे हैं, यहाँ पे बिल्कुल यादव जी, राठौर जी, खान जी, जो लोग भी कह रहे भैया जिम कॉर्बेट, बिल्कुल सही कह रहे हैं, जिम कॉर्बेट इसका राइट आंसर होगा, ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन डी इसका राइट। तो जिम कॉर्बेट है कहाँ पर? उत्तराखंड में, बिल्कुल ध्यान रखेंगे उत्तराखंड में, इसको हेली नाम से भी जाना जाता था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। बिल्कुल गोल्डन बॉय राजू जी, बिल्कुल जिम कॉर्बेट इसका राइट आंसर है। अस्थाना जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, जिम कॉर्बेट इसका आंसर है। इनमें से कौन सी नदी अमरकंटक से निकलने वाली है? जल्दी से बताइए अमरकंटक से निकलने वाली कौन सी नदी है? बिल्कुल नॉर्मल सा क्वेश्चन है, जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर, फटाफट जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। बिल्कुल डर के आगे जीते, सही कह रहे हैं आप। चलिए राठौर जी, खान जी, यादव जी, पटेल जी, भारती जी, मांझी जी, सिंह जी, गुजर जी, यादव जी, बिल्कुल जो लोग भी यहाँ पे कह रहे हैं नर्मदा, बिल्कुल नर्मदा जो लोग भी कह रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं, ऑप्शन है। देखिए नर्मदा नदी क्या होती है, पूर्व से पश्चिम की ओर बहती है। नर्मदा, ताप्ती, ठीक है, देखिए एक लिख लीजिएगा, नर्मदा, ताप्ती और माही, माही, ये तीनों नदियां पूरब से पश्चिम की ओर बहती है, ध्यान रखिएगा। बिल्कुल नीता जी सही कह रही हैं आप, ठीक है। ये तीनों नदियां पूरब से पश्चिम की तरफ बहती है और जाके अरब सागर में गिर जाती है, बिल्कुल ध्यान रखिएगा ये क्वेश्चन को, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, अरब सागर में गिर जाती है। चलिए जल्दी से बढ़ जाइए अगला क्वेश्चन की तरफ। मध्य प्रदेश में इनमें से कौन सा बांध चंबल के ऊपर बनाया गया है? तो कौन सा बांध चंबल के ऊपर बनाया गया है? बिल्कुल अरब सागर को खंबात की खाड़ी भी कहा जाता है, ध्यान रखेंगे आप लोग। चलिए जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। मध्य प्रदेश में कौन सा बांध चंबल पर बनाया गया है? और जो लोग भी यहाँ पे कह रहे भैया गांधी सागर, विक्की मांझी जी, पटेल साहब डर के आगे जीते, बिल्कुल यादव साहब, जो लोग भी कह रहे भैया गांधी सागर बांध, बिल्कुल सही कह रहे हैं, इसका राइट आंसर ऑप्शन ए होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारा, किस नदी पर किस नदी पर मध्य प्रदेश में कुंभ मेला का आयोजन किया जाता है? जल्दी बताइए, किस नदी पर कुंभ मेले का आयोजन किया जाता है? बहुत ही नॉर्मल और हलवा क्वेश्चन है ये वाला। तो किस नदी पर कुंभ मेले का आयोजन किया जाता है? यहाँ पे देखिए जो भी लोग कह रहे हैं, अमित गौतम जी कह रहे हैं बिल्कुल, अस्थाना जी, पटेल साहब, ठीक है, भारती जी, राठौर जी, सभी लोग कह रहे हैं भैया शिप्रा नदी पे, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, हर बारह साल में एक बार लगता है, ध्यान रखिए कुंभ मेला हर बारह साल में एक बार लगता है। ठीक है, गोल्डन बॉय राजू जी बिल्कुल शिप्रा, राखी भारती जी बिल्कुल शिप्रा इसका राइट आंसर है। ठीक है, हर बारह साल में एक बार लगता है। ठीक है, यहाँ पे आपको मिलते होंगे कौन? ठीक है, अघोरी। अघोरी आप लोगों ने देखे होंगे, वैसे तो कभी अघोरी दिखने को नहीं मिलते हैं पर कुंभ मेले में ही, इसलिए ज्यादातर लोग क्या करते हैं, दर्शन के साथ अघोरियों को भी देख लेते हैं, बहुत उनमें बहुत ज्यादा ताकत होती है। ठीक है, चलिए, शिप्रा नदी डैश नदी से मिलती है, तो भैया शिप्रा नदी किससे मिलती है? शिप्रा नदी किससे मिलती है जल्दी से बताएंगे। इसकी मैंने बहुत ही प्यारी सी ट्रिक बताई थी आपको। चलिए जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। चलिए, उम्मीद है वीडियो पसंद आ रहा होगा, क्वेश्चन सही लग रहे होंगे, पढ़ाने का तरीका सही लग रहा होगा। अगर किसी को कुछ कमी लग रही है पढ़ाने में, ठीक है, तो वो बता सकता है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके, ठीक है, कि सर ऐसा नहीं ऐसा हो सकता है और थोड़ा सा, ठीक है। पर वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर पसंद आ रहा है तो। बिल्कुल देखिए सभी लोग कह रहे हैं यहाँ पे शिप्रा नदी कहाँ मिलती है जाके, तो चंबल, बिल्कुल सही कह रहे हैं चंबल, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर। मैंने आपको इसकी क्या ट्रिक बताई थी भैया, शिप्रा में लिखा हो प्रा, ठीक है, मेरे प्रा को क्या करा मेरी मम्मी ने चप्पल से मारा, चप्पल से बन गया चंबल, ठीक है, प्रा को चंबल, चंबल से मारा, ठीक है, चप्पल से मारा प्रा को, इस तरह से याद रख सकते हैं आप लोग। तो कहाँ मिलती है शिप्रा नदी? चंबल में, इस तरीके से याद रख सकते हैं। बिल्कुल बहुत ही प्यारा। मध्य प्रदेश का सर्वोच्च खेल पुरस्कार कौन सा है? मध्य प्रदेश का सर्वोच्च खेल पुरस्कार जल्दी से बताएंगे कौन सा है फ्रेंड्स। बिल्कुल राजेंद्र भारती जी धन्यवाद। जल्दी से बताएंगे कौन सा है सबसे बड़ा पुरस्कार मध्य प्रदेश का। बहुत ही नॉर्मल सा क्वेश्चन है फ्रेंड, इतना आराम आराम से करवा रहे हैं, फिर भी आप लोग बहुत धीरे धीरे कमेंट कर रहे हैं। तो फटाफट सभी लोग सोफे पे लेट के, अगर बिस्तर में लेट के कोई आंसर कर रहा है कि ठंडे भैया आराम से बिस्तर में लेट के आंसर करूं, तो गलत बात है, उठ जाइए बैठ के आंसर करिए। आप में से कुछ लोग जो लेटे लेटे आंसर कर रहे हैं, बहुत गलत बात है। बिल्कुल जो लोग भी कह रहे हैं विक्रम अवार्ड, बिल्कुल ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया भैया हमारा, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारतीय गणराज्यों में मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान है? जल्दी से बताएंगे कौन सा स्थान है मध्य प्रदेश का।
मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान है फ्रेंड्स, जल्दी से बताएंगे। पॉपुलेशन के डिस्ट्रिक्ट में बिल्कुल यहाँ पे देखिए मांझी जी, गौतम जी बिल्कुल सही कह रहे हैं। यहाँ पे स्टडी जी सिक्स्थ सिक्स्थ जो लोग भी कह रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं, सिक्स्थ इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, जो लोग भी कह रहे हैं छठवा बिल्कुल सही कह रहे हैं, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा छठवा। भैया पॉपुलेशन पूछी गई थी, पॉपुलेशन के आधार पर बताना था। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। जनगणना तो पॉपुलेशन भी होती है ना फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए, प्रक्रिया जिसके माध्यम से रोगी की पाचन तंत्र की जांच एक लचीले ट्यूब के द्वारा कैमरा और प्रकाश के माध्यम से की जाती है उसे कहते हैं, क्या कहते हैं उसे? ये क्वेश्चन science में भी पूछा जा सकता है और gkgs में भी पूछा जा सकता है, जल्दी से बताएंगे। यहाँ पे सभी लोग आंसर करने लगे हैं और सभी लोग कह रहे हैं पटेल साहब, गौतम जी, जाट जी, यादव जी, बिल्कुल देखिए राठौर साहब जो लोग भी कह रहे हैं एंडोस्कोपी बिल्कुल सही कह रहे हैं, अंतर्दर्शन जांच बिल्कुल सही कह रहे हैं, ऑप्शन बी। हिंदी वाले तो यू बिना पढ़े ही आंसर कर देंगे इसका, क्योंकि उनमें तो पूरा समझ में आ रहा है अंतर्दर्शन जांच, ठीक है। एंडोस्कोपी अगर किसी को नहीं पता इंग्लिश वाले को तो वो दिक्कत कर जाएगा। बिल्कुल मुकेश जाट जी राम राम, ठीक है। चलिए वीडियो को लाइक करते चलिए फ्रेंड, अगर वीडियो पसंद आ रहा है और चैनल को सब्सक्राइब करते चलिए और वीडियो को शेयर भी करते चलिए। चलिए, राज्यसभा का अधिकतम संख्या क्या होती है? राज्यसभा की अधिकतम संख्या क्या होती है जल्दी बताएंगे। राज्यसभा की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? गौरव शर्मा जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप यहाँ पे, जाट जी, भारती जी, चौहान जी, यादव जी, राठौर साहब, पटेल साहब, जो लोग भी कह रहे हैं ढाई सौ ढाई सौ ढाई सौ बिल्कुल सही कह रहे हैं, ऑप्शन है इसका ढाई सौ इसका राइट आंसर है। चलिए बिल्कुल नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। चौहान साहब बिल्कुल सही कह रहे हैं, ठीक है, राजू साहब भी बिल्कुल सही कह रहे हैं। अगला क्वेश्चन आ गया भाई हमारा, युद्ध का सैनिक, ठीक है, युद्ध का सैनिक मुख्यालय कहाँ पर है? मिलिट्री हेडक्वार्टर, जल्दी बताएंगे मिलिट्री हेडक्वार्टर कहाँ पर है फ्रेंड्स? मध्य प्रदेश में मिलिट्री हेडक्वार्टर कहाँ पर है? बिल्कुल उम्मीद है सभी को वीडियो पसंद आ रहा होगा, तो सभी ने लाइक कर दिया होगा, वीडियो को शेयर कर दिया होगा। ज्यादा से ज्यादा लोगों को जुड़ेंगे तो और भी इंटरेस्टिंग आएगा और भी ज्यादा मजा आएगी आपको पढ़ने में mpgk इसी प्रकार से। तो सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर करते चलिए। बिल्कुल यहाँ पे देखिए सभी लोगों के आंसर आते हुए महू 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 जो लोग भी चिल्ला रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं, महू इसका राइट आंसर है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है फ्रेंड महू, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। मध्य प्रदेश राज्य में निम्नलिखित नृत्य शैली में से कौन सी प्रचलित नहीं है? ये आपका दोस्त है, अधिकतर लोगों के नंबर माइनस नंबर कटे आते हैं इसके कारण, ठीक है, इसके कारण नंबर कटे आते हैं क्योंकि हम लोग जल्दी जल्दी के चक्कर में नहीं नहीं पढ़ते हैं। जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा? नहीं है, जल्दी से बताएंगे नहीं है।
बिल्कुल यहाँ पे देखिए सभी लोग कह रहे हैं यहाँ पे इसका राइट आंसर जो लोग भी कह रहे हैं गार्दी गार्दी गार्दी, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा गार्दी। ठीक है, बिल्कुल नृत्य शैली नहीं है, गार्दी नहीं है मध्य प्रदेश की नृत्य शैली। चलिए ये देखिए फ्रेंड, संडे को आपकी स्पेशल क्लास लगती है, ये संडे को स्पेशल क्लास है, gkgs का टेस्ट होता है, mpgk, gkgs और science का 300 प्लस एमसीक्यूज का टेस्ट होता है। एक ही वीडियो में 300 प्लस क्वेश्चन रहते हैं। एग्जाम में ऐसे प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे मिलेंगे, फुल गारंटी है। देखिए फुल गारंटी है, एक बजे आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। ठीक है, जल्दी से जल्दी, बिल्कुल ठीक है, जल्दी से बिल्कुल। यहाँ पे देखिए आपको आना है इस संडे को, शेड्यूल डाल दिया गया है, रिमाइंडर सेट कर लीजिएगा, क्योंकि नोटिफिकेशन के भरोसे मत रहिए, क्या क्योंकि आप क्योंकि यूट्यूब का भी नोटिफिकेशन जाने में प्रॉब्लम हो रही है। तो ये संडे को क्लास है एकदम 2300 एमसीक्यूज की। यहाँ पे हम लोग 2000 आग लगा देते हैं, आग तो हम लोग इस वीडियो में भी लगा रहे हैं, जिस हिसाब से आप लोग आंसर कर रहे हैं उस हिसाब से आग ही लगा रहे हैं, इतनी स्पीड में, क्या बात है, बहुत ही शानदार। चलिए मध्य प्रदेश में नदी घाटियों की कितनी संख्या है बताएंगे, मध्य प्रदेश में नदी घाटियों की कितनी संख्या है। बहुत ही शानदार तरीके से आप सभी लोग आंसर कर रहे हैं। चलिए फटाफट बताएंगे इसका राइट आंसर होगा। फ्रेंड थोड़ा सा एक्टिवनेस लाइए और फटाफट आंसर करिए, बिल्कुल शानदार। ठीक है, चलिए यहाँ पे सभी लोग आंसर कर रहे हैं, सभी लोग कह रहे हैं आठ नौ आठ नौ आठ नौ आठ नौ। राजेंद्र जी, विक्की जी, मुकेश जी, सभी लोग आठ नौ आठ नौ आठ नौ कर रहे हैं यहाँ पे। और देखिए गोल्डन राजू जी का यहाँ पे राइट आंसर आते हुए ऑप्शन सी टेन, बिल्कुल गोल्डन राजू जी आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज आप एबीसीडी मत लिखिए, जैसे बाकी लोग लिख रहे हैं वैसे लिखिए। ठीक है, पूरा का पूरा अक्षर बिल्कुल सेवन स्टडी जी बिल्कुल सही कह रहे हैं, टेन, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। कोई भी फ्रेंड एबीसीडी मत लिखिए, ठीक है, सभी लोग जैसे बाकी लोग ऑप्शन लिख रहे हैं वैसे लिखिए। चलिए ऑप्शन देखने में एबीसीडी लिखते हैं तो मुझे समझ में नहीं आता पहले का आंसर। ठीक है, 2014 के नोबेल शांति पुरस्कार विजेता कैलाश सत्यार्थी का जन्म कहाँ हुआ था? जल्दी से बताएंगे कहाँ पर हुआ था। चलिए कोई बात नहीं, जल्दी बताइए। 2014 में जो ठीक है नोबेल पुरस्कार शांति पुरस्कार जीता था उनने, जल्दी बताइए उनका जन्म कहाँ हुआ था। सभी लोग कह रहे हैं विदिशा, विदिशा बिल्कुल सही जवाब। जो लोग भी यहाँ पे कह रहे भैया विदिशा, ऑप्शन बी विदिशा इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। बचपन बचाओ आंदोलन, धनी रघुवंशी जी हेलो। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, बचपन बचाओ आंदोलन इन्होंने इनका था। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी दवा प्रणाली भारतीय उपमहाद्वीप के ऐतिहासिक जड़ों के लिए प्रसिद्ध है? जल्दी से बताएंगे कौन सी दवा प्रणाली। आप सभी को पता है, आप सभी को पता है गोली दवाइयों से जो रिलेटेड थी कौन सा वेद वो, ये सब कौन से वेद में लिखा गया है?
बिल्कुल जो लोग भी यहाँ पे कह रहे आयुर्वेद, आयुर्वेद, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। बिल्कुल रात की 9 बजे की मैथ्स की क्लास में आना मत भूलिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। मैं ही पढ़ाऊंगा आपको मैथ्स, मैथ्स एक नंबर तरीके से पढ़ाई जाएगी आपको, जल्दी से जल्दी सभी को आना है। बिल्कुल स्मिता जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, गोल्डन बॉय मुकेश जी बिल्कुल ठीक है, रघुवंशी जी चलिए, भारती जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप लोग। चलिए अगला क्वेश्चन आ गया अभी हमारा, उस स्वदेशी का नाम बताइए जिसने भारत में पहले परमाणु पनडुब्बी का निर्माण किया था। जल्दी से बताएंगे किसने किया था पहले परमाणु पनडुब्बी का नाम। बिल्कुल देखिए रवि वर्मा जी कह रहे हैं सभी लोग लाइक और शेयर करिए, रवि वर्मा जी की बात मान लीजिए सभी लोग, ठीक है। अल्टरनेट डे चलेगी मुकेश जी, अल्टरनेट डे अभी कुछ दिनों तक अल्टरनेट डे चलेगी मैथ्स की क्लास, फिर जिस तरीके से आप लोग के रिस्पॉन्स और भी अच्छा आने लगे, ठीक है, तो हम लोग उसको डेली कर देंगे, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए बिल्कुल यहाँ पे देखिए फटाफट सभी लोग कह रहे हैं, जो लोग भी कह रहे हैं आईएनएस अरिहंत, आईएनएस अरिहंत जो लोग भी कह रहे हैं ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। आपके रिस्पॉन्स के ऊपर है कि आप किस तरीके से रिस्पॉन्स दे रहे हैं। अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा रहा तो डेली कर देंगे मैथ्स की क्लास को रात की 9 बजे। प्रसिद्ध किताब विश्व इतिहास की झलक, ठीक है, डैश के लेखक है, जल्दी बताइए। Glimpse of world history, glimpse of world history, जल्दी बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। क्वालिटी बढ़ा लीजिए, बिल्कुल सही बात है, क्वालिटी बढ़ा लीजिए फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए चलो भी यहाँ पे कह रहे भैया जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू, बिल्कुल सही कह रहे जवाहरलाल नेहरू इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, जवाहरलाल नेहरू, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप लोग, बिल्कुल जो लोग भी कह रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारा, निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश के किन जिलों की सीमाएं राजस्थान से जुड़ी हुई है? तो कौन से जिले की सीमाएं जुड़ी हुई है राजस्थान से? ठीक है, जल्दी बताइए फ्रेंड्स। इसी वीडियो में आपको कंटिन्यू करेंगे करण सर, तो कोई जाइएगा मत और ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा। अभी कुछ ही देर बाद बस करण सर आपको ज्वाइन करेंगे, ठीक है। करण सर इसी वीडियो में आपकी science की क्लास को रेगुलर लेंगे, ठीक है। आपका टाइम वेस्ट नहीं हो, कंटिन्यू लेंगे आपको इसी क्लास में, आपका टाइम वेस्ट नहीं हो बिल्कुल जरा सा भी। इसी इसलिए इसी हमने तीनों क्लासेस को एक ही क्लास में कर दिया कि आप एक ही बार में पढ़ पढ़ा के खत्म करें चीजों को। यहाँ पर सभी लोग कह रहे हैं गुना गुना गुना, बिल्कुल सही जवाब जो लोग भी कह रहे हैं गुना, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा गुना, जो लोग भी कह रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारा, डेली 1 बजे आपकी क्लास लगती है फ्रेंड्स, ठीक है, डेली। निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश का वह कौन सा जिला है जिसका सर्वाधिक वन घनत्व है? आपके पास नोटिफिकेशन जाए या ना जाए, आपको डेली 1 बजे आना है तो आना है, ठीक है, बिल्कुल। चलिए जल्दी जल्दी आप बता दीजिए।
Telegram group से जुड़ जाइए, वहां पे हम लोग इन्फॉर्मेशन वैसी दे देते हैं और पीडीएफ भी मिल जाएगी आपको वहीं पर। चलिए जल्दी से बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। जो लोग भी कह रहे बालाघाट, बिल्कुल सही कह रहे, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है बालाघाट। ठीक है, बालाघाट बिल्कुल यहाँ पे इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं फ्रेंड्स। गंगा की वह कौन सी नद, सबसे बड़ी उपनदी है जिसका उद्गम हिमालय से नहीं है? नहीं है पूछा। ये देखिए मैं एक ही बात बोलना चाहूंगा बस आपसे कि भैया इस नहीं को ध्यान रखना है, नहीं को, इस नहीं को बिल्कुल ध्यान रखना है, बिल्कुल बिल्कुल। चलिए कोई दिक्कत नहीं है, एक बार रिफ्रेश कर लीजिए। नहीं को ध्यान रखना है आपको बिल्कुल, नहीं बहुत दिक्कत कर जाता है। जो लोग भी कह रहे हैं बिल्कुल सोन नदी, बिल्कुल सही कह रहे हैं सोन, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, गंगा की वह कौन सी नदी है सबसे उप, बड़ी उपनदी है जिसका उद्गम हिमालय से नहीं है? तो सोन नदी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। तानसेन का मकबरा देश में स्थित है, जल्दी से बताएंगे तानसेन का मकबरा कहाँ से है? जल्दी से बताएंगे फ्रेंड, तानसेन का मकबरा कहाँ पर है? तानसेन मतलब, तानसेन मतलब बिल्कुल जल्दी बताइए, तानसेन मतलब बिल्कुल शानदार ग्वालियर, तानसेन मतलब ग्वालियर, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। भैया तानसेन का जन्म कहाँ हुआ था? ग्वालियर में, ग्वालियर के बेहट गांव में। ठीक है, ध्यान रखिएगा, कभी कभी गांव पूछ लेता है आपको, ग्वालियर, आप लोग ग्वालियर ढूंढते रह जाएंगे पर आपको वो गांव लिख के देगा बेहट। ठीक है, बिल्कुल ध्यान रखिएगा। मैंने ट्रिक भी बताई थी, तानसेन क्या होता है? गुटखा होता है, वो जो भी वो गुटखा खाता था फिर क्या बोलते हैं? अबे हट। ठीक है, अबे हट। ठीक है, चलिए इसलिए कहते हैं गुटखा खाना गलत बात है, नहीं तो लोग आपको ये बोलेंगे चल हट बे। ठीक है, साइना नेहवाल देश की चैंपियन खिलाड़ी है, जल्दी बताएंगे साइना नेहवाल देश की चैंपियन खिलाड़ी है, क्या खेल खेलती है साइना नेहवाल? जल्दी से बताएंगे साइना नेहवाल क्या खेलती है। देखिए मुझे पता ही था, मुझे पता ही था काफी लोग कंफ्यूज रहते हैं साइना नेहवाल और सानिया मिर्जा में। जो लोग भी यहाँ पे कह रहे भैया बैडमिंटन, बैडमिंटन बिल्कुल सही कह रहे हैं। ठीक है, ऑप्शन बी भैया साइना नेहवाल बैडमिंटन खेलती है, सानिया मिर्जा टेनिस खेलती है, ये बात ध्यान रखिएगा बस आप लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। मध्य प्रदेश में कितने जिले हैं? अरे कितने जिले हैं मध्य प्रदेश में? बिल्कुल राखी भारती जी बिल्कुल सही कह रही हैं आप लोग। ठीक है, चौहान जी, रघुवंशी जी, स्टडी जी, गोल्डन बॉय जी, पटेल साहब, जाट जी, बिल्कुल जो लोग भी कह रहे हैं बावन जिले हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नया जिला कौन सा है? बिल्कुल विक्की मांझी जी सही कह रहे हैं आप लोग। चलिए नया जिला है आपका निमाड़ी, निमाड़ी आपका नया जिला है, ध्यान रखेंगे आप लोग। ठीक है, बावनवा जिला निमाड़ी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
अगला क्वेश्चन आ गया आपके सामने आपका, भारत के संसद राज्यसभा में मध्य प्रदेश के कितने सदस्य प्रतिनिधित्व करते हैं? तो जल्दी बताइए राज्यसभा में कितने सीटें हैं मध्य प्रदेश की? सिंपल सा लैंग्वेज है, जल्दी से बताएंगे यहाँ पे मध्य प्रदेश की कितनी सीटें हैं राज्यसभा में। यहाँ अभी इलेक्शंस हुए थे, आपको पता होना चाहिए। सभी लोग कह रहे ग्यारह ग्यारह ग्यारह, प्रियंका जी कह रही है, कंचन जी, पटेल साहब, दुदवी जी, पटेल साहब, स्टडी जी, चौहान जी, जो लोग भी कह रहे ग्यारह है, बिल्कुल ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। ठीक है, अभी दो सीटें थी ना, कितनी सीटें थी राज्यसभा के लिए? एक मिल गई ज्योतिरादित्य सिंधिया जी को, एक मिल गई दिग्विजय सिंह जी को, और एक और किसको मिली है? तीन सीटें की दो सीटें थी, दो ही सीटें थी शायद से राज्यसभा के लिए अभी जो चुनाव हुए थे मध्य प्रदेश के। चलिए आगे बढ़ जाइए। ठीक है, चलिए मध्य प्रदेश के में रूप सिंह क्रीड़ा स्थल कहाँ पर है? अभी पढ़ा हमने, कहाँ पर है भैया रूप सिंह स्टेडियम? जल्दी बताएंगे कहाँ पर है। मैंने आपको इसकी ट्रिक भी बताई है नॉर्मल सी, कि आप कभी नहीं भूले रूप सिंह स्टेडियम कहाँ पर है। राठौर जी, जाट जी, यादव जी, भारती जी, मांझी जी, गुज्जर जी, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप लोग, ग्वालियर। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा ग्वालियर। भैया रूप सिंह, रूप सिंह स्टेडियम कहाँ पर है? ग्वालियर। भैया जो गांव के लोग होते हैं उनका रूप रंग बहुत शानदार होता है। इस तरीके से मैंने आपको ट्रिक बताई थी। बिल्कुल नीता दुधवी जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, ठीक है, बिल्कुल सही कह रहे हैं, ग्वालियर इसका राइट आंसर होगा। मैंने क्या ट्रिक बताई थी, गांव के जो लोग होते हैं उनका रूप रंग बहुत ज्यादा अच्छा होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेचुरल ब्यूटी होती है उन लोगों की, नेचुरल सुंदरता होती है। चलिए इनमें से कौन सा शब्द मॉडेम का सही विस्तार है? जल्दी बताइए। जो मॉडेम है, देखिए क्वेश्चन science में भी और यहाँ भी पूछ सकता है, gkgs में कोई बड़ी बात नहीं है। जल्दी बताइए। बिल्कुल राखी भारती जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, धनी रघुवंशी जी बिल्कुल सही कह रहे हैं। जल्दी से बताएंगे। नौ बजे आपकी मैथ्स की लाइव क्लास है, आना मत भूलिएगा, मैं बार बार रिकॉल करवा रहा हूँ आपको। ठीक है, रात की नौ बजे आपकी मैथ्स की क्लास है, जिसकी एक क्लास हो चुकी है, जिसने नहीं देखी है डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, आप लोग देख सकते हैं। चलिए जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर। बिल्कुल जो लोग भी कह रहे हैं मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर, बिल्कुल सही कह रहे हैं, मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आ गया आप सभी के सामने। दिए गए विकल्पों में से मध्य प्रदेश भारत का किसका बड़ा सबसे बड़ा उत्पादक नहीं है? जल्दी बताएंगे। नहीं है फ्रेंड्स, जाइएगा मत फ्रेंड्स कहीं भी। करण सर आपको अभी कंटिन्यू करेंगे इसी क्लास में, science की क्लास आपकी कंटिन्यू रहेगी, ठीक है। थोड़ा सा एक दो तीन दो ढाई घंटे की क्लास रहती है आपकी दिन में डेली, कोई बड़ी बात नहीं। तीन सब्जेक्ट कवर हो जाते हैं, कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस, कितना सारा ज्ञान अर्जित करके जाते हैं और एकदम मस्त तरीके से, एकदम शांतिपूर्वक तरीके से, एकदम रिलैक्स करके जाते हैं, ठीक है। चलिए फटाफट सभी लोग इसका आंसर बताएंगे। नॉर्मल सा क्वेश्चन है ये वाला, बहुत ही नॉर्मल सा क्वेश्चन है, जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। जो लोग भी कह रहे हैं यहाँ पे सीमेंट सीमेंट सीमेंट, बिल्कुल जो लोग यहाँ पे सीमेंट करें बिल्कुल ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। बाकी सोयाबीन, पल्स, लहसुन, ठीक है, ये सब तो है ही। कौन सा नहीं है भैया? सीमेंट नहीं है सबसे बड़ा उत्पादक, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। भारतीय चांद अन्वेषण कार्यक्रम को किस प्रसिद्ध कार्यक्रम के रूप में जाना जाता है? बहुत ही नॉर्मल सा क्वेश्चन है फ्रेंड ये वाला, जल्दी से बताएंगे। बहुत ही नॉर्मल सा क्वेश्चन है, जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। यहाँ पे बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन, अरे बहुत ही शानदार, क्या बात है, सभी लोगों को पता है। यहाँ पे जो लोग भी कह रहे हैं यहाँ पे चंद्रयान, बिल्कुल चंद्रयान प्रोग्राम, बिल्कुल सही कह रहे हैं, चंद्रयान कार्यक्रम इसका राइट आंसर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारा, मध्य प्रदेश की खजुराहो की मूर्तियां डैश भगवान को समर्पित है। किसको समर्पित है फ्रेंड्स? जल्दी से बताएंगे किस भगवान को समर्पित है। बहुत ही नॉर्मल सा क्वेश्चन है ये वाला। जो लोग भी यहाँ पे कह रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं, जो लोग भी यहाँ पे कह रहे हैं भगवान शिव को, भगवान शिव को जो लोग भी कह रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं, भगवान शिव इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। बिल्कुल यहाँ पे जो लोग भी कह रहे हैं भैया भगवान शिव, शिव बिल्कुल सही कह रहे हैं, भगवान शिव इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन, प्रकाश बल्ब की खोज किसने की? लाइट बल्ब की खोज किसने की? अरे बल्ब की खोज किसने की, ये तो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। जल्दी से बताएंगे भगवान, जल्दी बताइए। बिल्कुल हिंदू टेम्पल उसका, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप लोग, ठीक है। चलिए शिव जी की पूजा की जा, शिव जी के, ठीक है, शिव उसका राइट आंसर था। चलिए अगला क्वेश्चन, इसका आंसर बताइए फटाफट सभी लोग। बिल्कुल देखिए यहाँ पे सब लोग कह रहे हैं एडिसन, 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 बिल्कुल सही कह रहे हैं, थॉमस अल्वा एडिसन, ठीक है। प्रकाश बल्ब की, लाइट बल्ब की खोज किसने की थी? एडिसन ने की थी, ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, एडिसन ने की थी यहाँ पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। यहाँ पे लिखा है बहुकला भवन भारत भवन स्थित है। भारत भवन कहाँ पर है? भारत भवन कहाँ पर है? बिल्कुल जल्दी बताएं। बिल्कुल सिलावट साहब बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, थॉमस अल्वा एडिसन इसका राइट आंसर है, ठीक है। इसका आंसर बताइए मुझे, भारत भवन कहाँ पर है? गोल्डन बॉय जी कह रहे हैं भोपाल, भारती जी कह रहे हैं भोपाल, जाट जी, यादव जी बिल्कुल, राठौर जी, मांझी जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप लोग, सभी लोग जो लोग भी कह रहे हैं भोपाल में है, बिल्कुल सही कह रहे हैं, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारा, निम्नलिखित क्रिकेटरों में से कौन सा मध्य प्रदेश से संबंधित नहीं है? मध्य प्रदेश से संबंधित नहीं है फ्रेंड, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए फ्रेंड्स। ठीक है, रात की 9 बजे आपकी मैथ्स की क्लास है, आना मत भूलिएगा। शेड्यूल डाल दिया गया है, इस वीडियो के एंड होते ही आपको जाके उसको रिमाइंडर सेट कर लेना है, ठीक है। और Telegram group से जुड़ जाइए और उसको शेयर करना है। देखिए मैथ्स की क्लास तो ऐसी है, बड़ी मुश्किलों के बाद लगी है, बड़ी मुश्किलों के बाद लगी है। जितने ज़्यादा लोग आएंगे उतने ज़्यादा हमें भी इंटरेस्ट आएगा पढ़ाने में और आपको भी पढ़ने में। अगर हमें लगा कि आपको नहीं चाहिए मैथ्स की क्लास तो वो बंद कर दी जाएगी, ठीक है, क्योंकि आपको सबको पता है कि मैथ्स की क्लास में थोड़ी मेहनत लगती है। चलिए ठीक है, जल्दी से बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। मध्य प्रदेश से संबंधित नहीं है, कौन है जो मध्य प्रदेश से संबंधित नहीं है? अजिंक्य रहाणे कह रहे हैं आप लोग, और जो कि बिल्कुल सही कह रहे हैं। क्या तो सही बात कहते हैं आप लोग, अजिंक्य रहाणे जो लोग भी कह रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। कालिदास, कालिदास समारोह का आयोजन ग्वालियर में होता है, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? यहाँ पे सभी लोग कह रहे हैं भैया बिल्कुल सही जवाब, जो लोग भी कह रहे हैं साहित्य प्रस्तुति एवं नाट्य, बिल्कुल ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है, ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। प्रियंका बघेल जी बिल्कुल, यादव जी, स्टडी जी, पटेल जी, राठौर जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप सभी लोग, जो लोग भी कह रहे हैं ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। मध्य प्रदेश में इनमें किसके पास कृषि विश्वविद्यालय है? सिंपल सी लैंग्वेज में पूछ रहा है कि कहाँ पर कृषि विश्वविद्यालय है। मध्य प्रदेश में कृषि विश्वविद्यालय इन चारों में से किसके पास है? सिंपल सी लैंग्वेज में पूछ रहा है। बिल्कुल सिलावट साहब बिल्कुल सही कह रहे हैं, साहित्य प्रस्तुति एवं नाट्य उसका राइट आंसर था। जल्दी से बताएंगे इसमें क्या राइट आंसर होगा। यहाँ पे देखिए सभी लोग आंसर करने लगे हैं, जाट जी, भारती जी, यादव जी, बिल्कुल जो लोग भी कह रहे हैं भैया जबलपुर, बिल्कुल सही कह रहे हैं, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा जबलपुर। चलिए बघेल साहब बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। चलिए आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित टाइगर रिजर्व में से कौन सा मध्य प्रदेश में स्थित नहीं है? ये नहीं वाले क्वेश्चन आज मैंने ज्यादा क्यों लिए हैं? क्योंकि आपको प्रैक्टिस हो जाए कि नहीं भी पढ़ना है, नहीं नहीं भी पढ़ना है, क्योंकि अधिकतर स्टूडेंट यही गलती करते हैं, आने के बावजूद भी गलती कर देते हैं। और जीवन में सबसे बड़ा दुख तभी होता है जब आने के बाद गलत कर देते हैं, ठीक है, बिल्कुल आने के बाद अगर नहीं आता है तो कोई बात नहीं यार, पढ़ाई नहीं था, ठीक है, अगर आता था पर गलत कर दिया है, इतनी आत्मा दुखी होती है ना कि आंसू निकल जाते हैं आंखों से, लोगों के सिलेक्शन रुक जाते हैं इन चक्करों में, ठीक है, बिल्कुल। चलिए जल्दी बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा।
जो लोग भी कह रहे जिम कॉर्बेट, बिल्कुल सही कह रहे जिम कॉर्बेट, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी की उत्तराखंड में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। मध्य प्रदेश का सबसे आबादी वाला शहर कौन सा है? सबसे ज्यादा आबादी वाला शहर कौन सा है फ्रेंड, जल्दी से बताएंगे, जल्दी से बताएंगे फ्रेंड्स, जल्दी से बताएंगे। बिल्कुल सही जवाब। जो लोग भी यहाँ पे कह रहे हैं भैया बिल्कुल इंदौर इंदौर इंदौर, जो भी कह रहे हैं भैया सभी भाई बहनों को, इंदौर वालों को भैया राम, ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स एक बात मैं कहना चाहूंगा, हमारा जो व्हाट्सएप नंबर है ये देखिए, व्हाट्सएप नंबर लिख लीजिए एट टू सिक्स नाइन, ठीक है, one nine nine eight seven two, ठीक है फ्रेंड्स, ये देखिए ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है। अभी आपकी जेल पेरी की आंसर शीट आ चुकी है, ठीक है, तो क्या करिए, अपना नाम के साथ आप लोग हमें, ठीक है, नाम के साथ और डेट ऑफ बर्थ के साथ अपनी पूरी डिटेल्स के साथ आप इस पे सेंड कर दीजिए, ठीक है, इस पे सेंड कर दीजिए, या तो आप अपने आंसर्स की जो पीडीएफ है वो सेंड कर दीजिए। उससे ये होगा कि हम आपके जितने भी लोगों ने हमें मैसेज किया था कि सर हम आपके साथ mp police की तैयारी करना चाहते हैं फ्री में, ठीक है, जिन लोगों ने कर दिया है वो नहीं करेंगे, जिनने नहीं करा है वो करेंगे, ठीक है। तो अपना क्या करें, आप जेल पेरी की जो आपकी आंसर शीट आई है उसकी पीडीएफ हमें भेज देंगे, नहीं तो आप अपना रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ भेज देंगे, जिससे हमें रहेगा कि हमने आपके नाम नोट कर रखे कि कितने बॉयज और कितने गर्ल्स हमारे साथ तैयारी कर रहे हैं एट्टी प्लस के लिए, तो हमें पता रहे एक एक के लिए हम लोग देखेंगे भैया कौन सा बच्चा कौन से सब्जेक्ट में वीक है, ठीक है, कौन सा सब्जेक्ट में वीक है, और आपको पर्सनल बताया जाएगा कि आपको क्या करना है, ठीक है, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, एकदम सब चीजें फ्री में, कोई पैसा नहीं मांगा जा रहा है। आपको बस क्या करना है, इस व्हाट्सएप नंबर पे अपने डेट ऑफ बर्थ और अपना नाम के साथ भेजना है, या तो फिर आप उसको डाउनलोड, डाउनलोड करके आप उसको पीडीएफ बना के भेज सकते हैं हमें, ठीक है, जैसे आपकी इच्छा हो, ठीक है। चलिए बिल्कुल बिल्कुल मैथ्स की क्लास लगने लगी है, रात की नौ बजे आ जाइएगा आज रात में, ठीक है, लाइव क्लास रहेगी मैथ्स की आपको। चलिए ठीक है, बहुत से लोगों ने कर भी दी है सेंड, ये मैसेज पीडीएफ उनने सेंड कर दिए, कुछ लोगों ने रोल नंबर सेंड कर दिया और डेट ऑफ बर्थ। तो आप लोग में से जितने लोग बचे हुए हैं वो लोग भी सेंड कर दीजिएगा जल्दी से, ये वीडियो मतलब ये क्लास खत्म होने के बाद। अभी कुछ ही देर में बस करण सर आपको ज्वाइन करने वाले हैं। मध्य प्रदेश के दक्षिणी पश्चिमी भाग में इनमें से कौन सा राज्य है? एमपी का मैप याद होना चाहिए आपको फ्रेंड्स, एमपी का मैप याद होना चाहिए आप सभी को पता है, एमपी का मैप याद होना चाहिए आप सभी को, जल्दी से बताएंगे। मैं ही पढ़ाऊंगा अमित गौतम जी, मैथ्स आपको मैं ही पढ़ाऊंगा रात की नौ बजे, ठीक है। चलिए सभी लोग आइएगा, ठीक है।
और अगर टॉपिक वाइज पढ़ना है तो ट्रिकी ND Classes पे पढ़ाया जाएगा आपको, जो कि नूतन मैम पढ़ाएंगी। ठीक है, ठीक है, ठीक है, लाइव क्लास लेंगी नूतन मैम व्हाइट बोर्ड पर आपका। ठीक है, ट्रिकी ND Classes पे मैथ्स पढ़ाई जाएगी आपको। पर अभी आज जो रात की 9 बजे की क्लास है वो इसी चैनल पे पढ़ाई जाएगी, जो कि मैं पढ़ाऊंगा। अगर टॉपिक वाइज पढ़ना है नूतन मैम से बोर्ड पर तो ट्रिकी ND Classes पढ़ाई जाएगी, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ठीक है, चलिए इसका आंसर बताइए फ्रेंड। जो लोग भी कह रहे हैं भैया महाराष्ट्र महाराष्ट्र महाराष्ट्र, बिल्कुल सही कह रहे हैं, महाराष्ट्र ऑप्शन डी। इसलिए एमपी का मैप ही आपको याद होना चाहिए। चलिए वीडियो लाइक कर दीजिए अगर पसंद आ रहा है तो। इतनी मेहनत कर रहे हैं आप लोगों के लिए, थोड़ा सा लाइक और शेयर करते चलिए। अगर ये उस राज्य का नाम बताइए जो मध्य प्रदेश में 1 नवंबर 2000 को अलग हो गया था, कौन सा है फ्रेंड जल्दी बताएंगे। 1 नवंबर 2000 को अलग हो गया था। लाइक कर दीजिए फ्रेंड, सभी लोग लाइक कर दीजिए एक बार वीडियो को। ठीक है, चलिए जो लोग भी कह रहे छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़, बिल्कुल सही कह रहे छत्तीसगढ़ ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। ठीक है, तो देखिए जब छत्तीसगढ़ अलग हुआ था तो मध्य प्रदेश के कितने जिले लेके चले गया था? 16 जिले लेकर चले गया था मध्य प्रदेश के। ध्यान प्रदेश के आज कितने जिले रह गए थे तब? 43 जिले मध्य प्रदेश के जब ये अलग हुआ था जब। चलिए बिल्कुल बहुत ही शानदार, बहुत सारा ज्ञान है आपके पास तो, बिल्कुल सही बात है, क्या बात है, तैयारी बहुत शानदार चल रही है। इसी तैयारी को और फिनिशिंग देने के लिए देखिए New Diamond Classes में वैसे भी सभी लोग डायमंड ही रहते हैं, बस उनको और तराशने की जरूरत रहती है। तो आप सब लोग क्या डायमंड है। ठीक है, ईडन गार्डन क्रिकेट स्टेडियम भारत में कहाँ स्थित है? ईडन गार्डन सभी ने नाम सुना होगा, बहुत ही चर्चित गार्डन है। ठीक है, जल्दी से बताएंगे कहाँ पर है ये। कुछ लोग कह रहे हैं दिल्ली, कुछ लोग कह रहे हैं कोलकाता, गोल्डन जी कह रहे हैं कोलकाता, बिल्कुल पटेल साहब कह रहे हैं कोलकाता, जो लोग भी यहाँ पे कह रहे हैं कोलकाता कोलकाता, बिल्कुल ऑप्शन भी इसका राइट आंसर है कोलकाता। ठीक है, भारती जी, वर्मा जी, शिवारे जी, जो लोग भी स्टडी जी, जो लोग भी कोलकाता कह रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स ये व्हाट्सएप नंबर है, जिसने नोट पाया वो नोट कर लीजिएगा, और जिन लोगों ने मैसेज कर दिया है वो मैसेज दोबारा ना करे, जिनने नहीं किया है वो करे। बिल्कुल सिलावट साहब बिल्कुल सही कह रहे हैं आप लोग। ठीक है, रघुवंशी जी, दुधवी जी, ठीक है। तो और जिन लोगों ने अभी तक मैसेज नहीं किया इस व्हाट्सएप नंबर पे कि वो ये हम आपके साथ mp police की तैयारी करना चाहते हैं तो कर दीजिए। देखिए हमारे चैनल पे कोई पेड की बात नहीं होती, हर चीज फ्री है, बस आपको सब्सक्राइब भी करना फ्री है, लाइक भी करना फ्री है और शेयर करना भी फ्री है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए बहुत ही शानदार वीडियो को यहाँ तक देख ले। आपका करण सर आपको कुछ ही देर में ज्वाइन करेंगे आपकी science की क्लास। ठीक है, धन्यवाद, जय श्री गणेश। अब करण सर आपको ज्वाइन करेंगे कंटिन्यू। तो सभी लोग जब तक करण सर आ रहे हैं जब तक वीडियो को शेयर कर दीजिए, जिसने लाइक नहीं किया लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जल्दी जल्दी वीडियो को शेयर कर दीजिए। कुछ ही देर में करण सर आपसे 5-10 सेकंड में आपसे ज्वाइन करेंगे करण सर। ठीक है, चलिए।
जय श्री गणेश दोस्तों, welcome to New Diamond Classes. जैसे कि आप लोग जानते हैं कि इस समय हम लोग क्या पढ़ते हैं, science पढ़ते हैं, सभी लोगों को पता है, ठीक है। और भी कोई बहुत सारी जानकारी आपको चाहिए तो New Diamond Classes का ऑफिशियली व्हाट्सअप नंबर है, ये देख लीजिए, आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है। आप लोग इस पे बहुत सारी डिटेल अपना जो भी आप पूछना चाहते हैं वो चीज़ें इस पे पूछ सकते हैं। कोई डाउट हो तो वो डाउट पूछ सकते हैं। और आपको अभी क्या बोला जाया गया है कि जेल पेरी का आपका जो आंसर शीट आई है आप लोगों की, ठीक है, तो आप लोग इस पर उसको सेंड कर सकते हैं या अपनी डिटेल्स वहाँ पर भेज सकते हैं आप लोग, ठीक है। बिल्कुल यहाँ पे सभी लोगों को आ, हेलो, यहाँ पर बिल्कुल आवाज़ मस्त है सर जी। अरे मुकेश जी बहुत बढ़िया है, यहाँ पर बहुत ही धन्यवाद आपका, आपको मेरी आवाज़ अच्छी लग रही है तो ठीक है। यहाँ पर गुड आफ्टरनून सभी को, गुड आफ्टरनून यहाँ पर। चलिए बहुत ही बढ़िया, यहाँ पे सभी लोग एक बार क्या कर देंगे, शेयर कर देंगे आप लोग, फटाफट शेयर कर देंगे यहाँ पर वीडियो को, सभी लोग एक बार शेयर कर दीजिए, ठीक है। अब उम्मीद है आप लोगों ने कर दिया होगा और वीडियो को लाइक तो कर ही दिया होगा। और जो भी मेरा भाई बंधु ऐसा है जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार क्या कर दीजिए, सब्सक्राइब भी कर दीजिए। हाँ, यहाँ पर अंजलि जी कह रही है, बिल्कुल अंजलि जी धन्यवाद, ठीक है। और भी अच्छा होगा, मैं आऊँगा बोर्ड पे आऊँगा पढ़ाने, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। चलिए हम लोग क्वेश्चन शुरू करते हैं हमारे, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं खींचना है हमें, बस फटाफट क्वेश्चन खत्म करने। चलिए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने आ गया है, ये देखिए पहला क्वेश्चन आ चुका है, उम्मीद है सभी लोग दिख रहा होगा क्वेश्चन। चलिए यहाँ पर बताइए, आपसे पूछा है कि पृथ्वी पर मनुष्य द्वारा लगाया गया दाब न्यूनतम होता है जब वह, अब ये आपको चार कंडीशन लिखी हो आपको बतानी है, तब न्यूनतम होता है कब होता है, सबसे कम मिनिमम कब होता है, जल्दी से बताइए। बहुत ही यहाँ पर इजी सा क्वेश्चन है। चलिए यहाँ पर बताइए जल्दी से क्या होगा इसका आंसर। यहाँ पर बहुत ही नॉर्मल सा क्वेश्चन है, ऐसा कोई दिक्कत वाला क्वेश्चन नहीं है। यहाँ पर फोल्डेड लेग कह रहा है, देखिए आपको जब ऐसे क्वेश्चन आते हैं ना, मैं आपको एक छोटी सी चीज बताना चाहूंगा। क्वेश्चन ऑप्शन सारे पढ़े, सारे ऑप्शन पढ़े, एक को भी ना छोड़े, एक को भी ना छोड़े। हाँ बिल्कुल यहाँ पे स्लिप ऑन अ ग्राउंड यहाँ पर कहा है किसी ने, बिल्कुल यहाँ पे सही कहा है, जमीन पर सोता, बिल्कुल यहाँ पे सही है, जो कि आपका अर्थात सी वाला ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है। सी वाला ऑप्शन आप देखिए यहाँ पे सी वाला ऑप्शन यहाँ पे सही, सभी सही है, मेरे को सभी लोगों का सी वाला ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है यहाँ पर। चलिए आगे चलते हैं, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं हम लोग। यहाँ पर अगला क्वेश्चन आ गया आपकी आंखों के सामने।
चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन। आज बहुत सारी चीजें मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पे सोते टाइम, बिल्कुल मुकेश जी बिल्कुल सही कह रहे हैं, सोते टाइम न्यूनतम बिल्कुल यहाँ पर मिनिमम रहता है यहाँ पर प्रेशर, बिल्कुल। चलिए चलिए यहाँ पर बताइए, गुड आफ्टरनून यहाँ पर धनी जी, बिल्कुल धनी रघुवंशी जी बिल्कुल गुड आफ्टरनून। चलिए यहाँ पे बताए, जल्दी से बताइए, मुकेश जी कह रहे हैं समतल दर्पण कह रहे हैं यहाँ पर, सनीता जी कह रही हैं यहाँ पर सी ऑप्शन, वो कह रही हैं कॉन्वेक्स मिरर, ठीक है। थोड़ा सा आंसर लिखिए आप, देखिए मुझे नहीं पता चल रहा है कि पीछे वाले का आंसर आया है कि अभी का आंसर आया है, कौन के बारे यहाँ पर आपसे पूछा गया रिमेल, रियल इमेज कौन बनाता है, ठीक है, इनमें से कौन सा रियल इमेज बनाता है। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन लिए हैं आज मैंने, और बहुत ही प्लेन मिरर कह रहे हैं यहाँ पर कुछ लोग, प्लेन मिरर, यहाँ पे संगीता राठौर जी भी प्लेन मिरर, और सभी लोग यहाँ पर बस एक का किसी का ऊपर आंसर गया है जिनने कहा है कॉनकेव, जो कि उत्तर बिल्कुल उनने सही लगाया है। कॉनकेव मिरर यहाँ पर बिल्कुल सही कहा है उनने, जो कि आपका पहला वाला ऑप्शन है, बिल्कुल यहाँ पर सही ऑप्शन टिक करा है आपने। देखिए कॉनकेव मिरर अपना कैसे बनता है, ठीक है, कॉनकेव मिरर अपना बनता है कैसे, सबसे पहले तो ये देखिए मैं आपको एक चीज बताता हूँ, केव लिखा हुआ, केव यानी कुआ, देखिए तो केव है यहाँ पर, ये देखिए ये आपने देखा, अपने हाथ को ऐसा बना के देख लीजिए, भली यूं करके मोड़ के देखिए अपने हाथ को यूं करके, जहाँ चिकना साइड होता है अपने हाथ का उसको ऐसे मोड़ लीजिए तो वो केव होता है, हमेशा याद रखिए। देखिए अब यहाँ से, यहाँ से लाइट जा रही है, यहाँ से लाइट जा रही है, यहाँ से, यहाँ पीछे साइड उसका सिल्वरिंग होती है, ठीक है। अब यहाँ से लाइट जा रही है। अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि जब एक फोकस पे आ जाती है, देखिए ये आया यहाँ पर, ये यहाँ पर एक फोकस पे आ जाती है, तब यहाँ पर एक इमेज बनती है, उसे हम कहते हैं रियल इमेज हो रही है, ठीक है। रियल इमेज बनती है, वो किस में होती है, ये कंडीशन किस में होती है, अपनी कॉनकेव में होती है, ध्यान रखिएगा। कॉनकेव में बनता है, रियल इमेज किस में बनती है हमारी, कॉनकेव मिरर के अंदर बनती है, ध्यान रखिएगा। पूछा जाता है आपसे क्वेश्चन ये बहुत ही प्यारे तरीके से। चलिए अगले क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। कॉन्वेक्स आप सभी लोगों को पता है, अगर ये ऐसा बनता है तो कॉन्वेक्स उल्टा बनता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। चलिए एक और चीज बता देता हूं मैं, इसमें आई है तो कॉन्वेक्स मिरर जो कह रहे थे आप लोग, ये आपका वर्चुअल और इरेक्ट इमेज बनाता है। हमने कभी आ, कल ही पढ़ा था इससे रिलेटेड क्वेश्चन। वर्चुअल छोटा और आभासी यहाँ पे बनाता है, ठीक है, छोटा और आभासी बनाता है, ठीक है, इरेक्ट बनाता है, नोट कर लीजिएगा इसे। चलिए आगे चलते हैं नए क्वेश्चन के ऊपर। मुझे आपकी कमेंट नहीं दिखाई दे रहा है यहाँ पर, मैं एक सेकंड कुछ देख लेता हूँ, यहाँ पे कोई दिक्कत हो गई है शायद। ठीक है, मैं नया क्वेश्चन लगा देता हूँ, नए क्वेश्चन पे चलते हैं यहाँ पर। चलिए मैं एक सेकंड का होल्ड करिएगा, मैं यहाँ पे आपके चैट देख लूँ, चैट शो नहीं हो रही है आपकी।
चलिए ये बताइए, यहाँ पर एक नया क्वेश्चन आ गया आपकी आंखों के सामने, जल्दी से बताएंगे इसका आंसर क्या होगा। आपसे पूछा गया है यहाँ पर, कमरे में जलते हुए कोयले के साथ सोन, आ, सोना क्यों उचित नहीं है। चलिए बहुत ही बढ़िया, ठंडी का समय है, ऐसा कोई करिए मत। कमरे में जलते हुए कोयले के साथ सोना क्यों उचित नहीं है। सोना मतलब वो सोने वाला नहीं, सोने वाला सोना जो अपन सोते हैं रात में, वैसा वाला सोना। चलिए यहाँ पर बताइए क्या होगा इसका आंसर। चलिए जल्दी से बताइए, थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया इस वजह से मैं आपकी चैट नहीं देख पा रहा हूँ। चलिए मैं मेन फ्रेम में ओपन कर लेता हूँ यहाँ पर। चलिए सभी लोग यहाँ पे डी डी कह रहे हैं, यहाँ पर कोई कह रहा है डी, यहाँ पर कह रहे हैं बिल्कुल यहाँ पर डी। चलिए चलिए बिल्कुल यहाँ पे देखिए, यहाँ पर जो ऑप्शन है आपका, यहाँ पर बिल्कुल क्या आंसर आएगा आपका, डी वाला ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही उत्तर है। यहाँ पर डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। Carbon dioxide, carbon monoxide gas निकलती है बिल्कुल, जो कि आपके लिए बिल्कुल सही नहीं है। कॉन्वेक्स मिरर का कह रहे हैं यहाँ पर कुछ, हाँ बिल्कुल यहाँ पर सेंटर में बनाती है, बिल्कुल सुरेंद्र जी बिल्कुल सही एक्सप्लेन किया है आपने, बिल्कुल सही लिखा है यहाँ पर। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर रियल इमेज होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो कोई ऐसा करिएगा नहीं कि ठंडी लग रही है तो हम क्या करें यहाँ पर उसको रूम में कोयला जला के बैठ जाएं। चलिए यहाँ पर बताइए, आपसे पूछा गया, ये लाइन हमेशा याद रखिएगा कि basic structural and functional unit of all life form is, सभी जीवों रूप में मूल संरचनात्मक और प्रकार्य इकाई है। The basic structural and functional unit all life form is, क्या होगी? Cell, tissue, organ, organ system, क्या होगा? बिल्कुल यहाँ पे सभी लोग कॉमन कमेंट कर रहे हैं, बिल्कुल सही जवाब है यहाँ पर सेल कह रहे हैं, बिल्कुल ए वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है, ठीक है, बिल्कुल यहाँ पे सही है। देखिए पहले सेल बनता है, इसने सीरीज में लिख रखा है सेल, फिर टिश्यू, फिर आपका ऑर्गन, ऑर्गन सिस्टम, फिर ऑर्गेनिज्म, ठीक है, यहाँ पर बिल्कुल सही कहा है। यहाँ पर आप लोग जो भी लोग यहाँ पे सेल कह रहे हैं वो लोग का उत्तर बिल्कुल सही है, ठीक है। चलिए जल्दी से बताइए सेल की डिस्कवरी किसने कही थी, जल्दी से बताइए मेरे को, ठीक है। बहुत दिनों से हम लोग पढ़ रहे हैं, उम्मीद है आप लोग इसका कमेंट सही करेंगे। सेल की डिस्कवरी किसने करी थी, जल्दी से बताइए। हुक ने करी थी, हुक तो दो है, कोशिका के रॉबर्ट यहाँ पर, ठीक है, बिल्कुल यहाँ पर रॉबर्ट हुक बिल्कुल यहाँ पर सही कह रहे हैं, ठीक है। कभी कभार क्या होता है हम लोग, हाँ सिक्सटीन सिक्सटी फाइव रॉबर्ट हुक बिल्कुल सही कहा है राजेंद्र कुशवाहा जी ने, बिल्कुल यहाँ पे सही कहा है रॉबर्ट हुक यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। और इसकी स्टडी को क्या कहा जाता है, साइटोलॉजी कहा जाता है, ठीक है, साइटोलॉजी कहा जाता है। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट, साइटोलॉजी वर्ड आपके पेपर में आया हुआ है। साइटोलॉजी जो वर्ड जो टर्म है ये किसने दी थी, जल्दी से बताएंगे, किसी को पता है तो कमेंट करके जल्दी से बताइए। जो ये साइटोलॉजी वर्ड है, ठीक है, स्टडी ऑफ, जैसे हम कहते हैं स्टडी ऑफ सेल साइटोलॉजी, तो ये साइटोलॉजी वर्ड जो टर्म है ये किसने दी थी, क्लीन नहीं दिख रहा है थोड़ा सा प्रियंका जी आप रिवॉल्यूशन बढ़ा लीजिए, क्योंकि अभी क्या है मौसम थोड़ा बिगड़ा हुआ है, इस वजह से क्या होता है इस समय आते आते हमारे पुरकेंजे जी ने नहीं दी थी, बिल्कुल गलत जवाब है। प्रोटोप्लाज्म का टर्म उनने दिया था पुरकेंजे जी ने। यहाँ पर आपकी सेल की बात हो रही है, ठीक है। साइटोलॉजी, देखिए ऐसा नहीं है कि हमें गिने चुने नाम याद है तो हम वही बता दें यहाँ पर, ठीक है। साइटोलॉजी जो वर्ड है आपका, आपके हार्टविंग ने दी थी, किसी ने लिखा है यहाँ पर, ऊपर गया उनका कमेंट शायद से, हार्टविंग नोट कर लीजिएगा, हार्टविंग, ठीक है। हिंदी में भी यही बोलेंगे इनको और इंग्लिश में भी यही बोलेंगे। हार्टविंग ने दिया था ये जो टर्म है आपका साइटोलॉजी वर्ड, ये आपको किसने दिया था, हार्टविंग ने दिया था, ये आपसे पूछा गया है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए इससे रिलेटेड और आगे बात आएगी जब आपको साइटोजेनेटिक्स के ऊपर बात आएगी तब अपन बात करेंगे। बिल्कुल यहाँ पे धनी जी बिल्कुल सही कहा आपने। चलिए एक और क्वेश्चन आ गया है, नया क्वेश्चन है, छोटे छोटे पॉइंट के साथ आपको बहुत ही बढ़िया चीज बताई जा रही है। और ध्यान रखिएगा, शायद अर्जुन सर ने आपको बता दिया होगा, 5000 क्वेश्चन, ठीक है, प्लस science के आपके बाकायदा स्टार्ट करे जा रहे हैं नूतन मैम के द्वारा, ध्यान रखिएगा। उससे तो बाहर जाने के कोई मतलब गुंजाइश ही नहीं है इससे बाहर जाने की, तो आपको बाकायदा वो पढ़ना है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। बाकायदा आपको ट्रिकी ND Classes को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, उसके लिए आपको वो वीडियो वहीं मिलेंगे, ट्रिकी ND Classes, जो कि डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी उसके, ठीक है। बहुत ही बढ़िया, यहाँ पर कह रहे हैं 9, यहाँ पे कुछ लोग कह रहे हैं लेस देन 6, कुछ लोग कह रहे हैं यहाँ पर 7, कुछ लोग कह रहे हैं 5। सभी लोगों के अलग अलग आंसर आ रहे हैं यहाँ पर। जिसने भी लेस देन, सभी ग्रेटर देन में लगे हुए हैं, लेस देन 7, अरे लेस देन 7, ठीक है। यहाँ पर आपसे क्या पूछा गया है कि earthquake which are destructive magnitude of Richter scale. सबसे पहले तो ये ध्यान रखिएगा, अर्थक्वेक का जो मेजरमेंट नापने के लिए होता है वो किससे होता है, रिचर्ड स्केल से नापते हैं कि कितना क्या भूकंप आया वगैरह, ठीक है। अर्थक्वेक तो रिचर्ड स्केल, ये आप याद रखिएगा इसको, ये लेस देन 7 होता है, जो कि आपका बी वाला ऑप्शन है, बी वाला ऑप्शन ग्रेटर देन आपका सेवन, सेवन रहता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। यहाँ पर जो आपका बी वाला ऑप्शन है, ध्यान रखिएगा ग्रेटर देन 7 होता है। संगीता राठौर जी का मात्र आंसर आया, बाकी सब ग्रेटर देन 9 लगा रहे हैं। अभिषेक जी बिल्कुल सही है यहाँ पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, ध्यान रखिएगा ग्रेटर देन 7 होता है, ठीक है। और स्केल कौन सा नाप नापने के लिए अर्थक्वेक का यूज किया जाता है, यहाँ पर रिचर्ड स्केल में यूज किया जाता है। क्वेश्चन आया हुआ है आपका, कौन सा नापने के लिए कौन सी स्केल यूज करी जाती है, इसके अनुभव में क्वेश्चन आया हुआ है आपका। चलिए नया क्वेश्चन आया है आपकी आंखों के सामने, जल्दी से बताएंगे। आपसे पूछा गया है कि 60 डिग्री का एक का गेंद कि 60 डिग्री के जल से भरे पात्र में डाली जाती है तो ऊष्मा, जल्दी से बताइए क्या होगा। मैं क्वेश्चन पूरा हटा दिया है आपके सामने, पूरा स्क्रीन पे दिख रहा है आपको, मैं और जूम कर देता हूं, किसी को कोई तकलीफ ना हो। हाँ बिल्कुल, यहाँ पे राजेंद्र भारती जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप।
चलिए नया क्वेश्चन आ चुका है, बिल्कुल यहाँ पे जो भी बी ऑप्शन कह रहे हैं नॉट फ्लो, बिल्कुल यहाँ पे सही कहा यहाँ पर आ, सुरेंद्र जी ने बिल्कुल सही सही जवाब। सुरेंद्र जी आपका यहाँ पर बी वाला ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है आपका, अर्थात आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। चलिए बिल्कुल अभिषेक जी, राजेंद्र जी, विकास जी, बिल्कुल सभी लोगों का सही उत्तर है एकदम। सभी इसी बात पे सभी लोग एक बार शेयर कर देंगे अगर किसी ने शेयर नहीं करा है तो। थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आया आपकी आंखों के सामने, दिमाग में रखने वाला क्वेश्चन है ये, ठीक है, इसको दिमाग में रखिएगा, नहीं तो स्क्रीनशॉट लेके जेब में रख लीजिएगा, ठीक है। चलिए नया क्वेश्चन आ गया आपसे कि silk obtain from which of the following stage of the silk moth, ठीक है, रेशम मॉथ निम्न में से कौन से चरण में रेशम प्राप्त होता है, कौन से चरण में, जल्दी से बताइए। यहाँ पे लार्वा कह रहे हैं कुछ लोग, सभी लोग लार्वा कह रहे हैं यहाँ पर। चलिए यहाँ पर बिल्कुल अंजलि यादव जी ने मतलब ये कहीं ना कहीं बिल्कुल इनको पता था, बहुत ही बढ़िया आंसर दिया है सभी, बिल्कुल यहाँ पर संगीता जी भी बिल्कुल यहाँ पर खेल गए सभी लोग, बिल्कुल यहाँ पर, बिल्कुल यहाँ पर नारी शक्ति खेल गई बाकायदा। ए वाला ऑप्शन प्यूपा यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, ए वाला ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल यहाँ पर सिर्फ एकमात्र दो लोगों का उत्तर यहाँ पर सही है, बिल्कुल अंजलि जी का और संगीता जी का उत्तर बिल्कुल सौ पे सटीक आया है, बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब है, ध्यान रखिएगा। सिल्क मॉथ कहाँ से स्टार्ट होता है, रेशम मॉथ इनमें से चरण में प्राप्त होता है वो है प्यूपा, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ए वाला ऑप्शन यहाँ पर आपका सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं हम लोग। चलिए यहाँ पर आपसे पूछा गया है, जल्दी से बताएंगे, उम्मीद है आप लोगों को क्वेश्चन दिख रहा होगा। चलिए रॉबर्ट हुक के बारे में ही आ गया यहाँ पर आपसे पूछा गया है यहाँ पर which material material did Robert Hooke first observe the under the magnifying device during the discovery of cell. सीधी बात है कि जो रॉबर्ट हुक ने आपका डिस्कवर किया था वो किसके थ्रू डिस्कवर किया था उनने, कॉर्क कह रहे हैं यहाँ पर, बिल्कुल यहाँ पर, बिल्कुल यहाँ पे thin slice of cork, thin slice of cork यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब कह रहे हैं आप लोग यहाँ पर, सभी लोग यहाँ पर डी वाला ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब कह रहे हैं, ठीक है। देखिए मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा, ये ये एक देखिए नॉन लिविंग था, ये डेड सेल था ये, ठीक है, डेड था ये, ध्यान रखिएगा नॉन लिविंग, ठीक है, ध्यान रखिएगा नॉन लिविंग था, पूछा जाता है आपसे, नॉन लिविंग भी करके आ जाता है इसमें। कॉक यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर एक नॉन लिविंग थी थिंग थी, वो चीज थी, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और दूसरी बात, अगर नॉन लिविंग था तो लिविंग लिविंग के बारे में किसने बताया था, लिविंग सेल के बारे में किसने बताया था, जल्दी से बताएंगे। लिविंग के बारे में, नॉन लिविंग के बारे में तो हमने बता दिया रॉबर्ट हुक ने, ठीक है, यहाँ पर लिखा हुआ है। अब लिविंग के बारे में किसने बताया था, ध्यान जल्दी से मुझे इसका आंसर बताइए। बहुत ही बिल्कुल क्या बात है, मतलब सुरेंद्र जी को बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब देते हैं। लुइंग हुक यहाँ पर कहा है उनने, ठीक है, लुइन हुक, ए बी लुइंग हुक उनका पूरा नाम है, वैसे एंटोनियो करके भी उनका नाम, पर हमें ए बी से काम चल जाएगा। बिल्कुल यहाँ पर किसमें किया था ये भी बता दीजिए। चलिए बहुत ही बढ़िया, एक और आया है माइक दिमाग में, तो ये भी बता दिए किसमें पता, जैसे इनने क्रॉक में पता किया था तो उनको किसमें पता चला था। बिल्कुल यहाँ पे हुक लिख लीजिएगा, ठीक है, बिल्कुल यहाँ पे लुइंग हुक, बिल्कुल यहाँ पे सभी लोग सही बता रही है। चलिए यहाँ पे अगर रॉबर्ट हुक ने सेल क्रॉक में बताया था तो लिविंग, लिविंग सेल के बारे में किन्ने, अगर किस में बताया था उनने, माइक्रोप्लाज्म में कहा था, उनने खोजा था, माइक्रोप्लाज्म में नहीं बताया था पर, ठीक है, बिल्कुल यहाँ पे माइक्रोप्लाज्म, यहाँ पर कह रहे हैं माइक्रोप्लाज्म, ठीक है, यहाँ पे बैक्टीरिया यहाँ पे रखिएगा, जो फर्स्ट लिविंग सेल ढूंढा गया था वो था बैक्टीरिया, ठीक है, बैक्टीरिया की खोज करी गई थी सबसे पहले, ठीक है, बैक्टीरिया से पता है, बिल्कुल यहाँ पे मुकेश जाट जी बिल्कुल सही जवाब आपने, बिल्कुल यहाँ पे, ठीक है, इनने और भी पता, लिविंग हुक जो थे इनने और भी चीज़ें पता करी थी स्पर्म के बारे में, आरबीसी के बारे में, तो ये छोटी छोटी चीज़ें जो अभी आई दिमाग में तो मैंने आपको बोल दी। इनने ये भी डिस्कवर किए थे, इनने एक बुक लिखी थी सीक्रेट्स ऑफ नेचर, ठीक है, सीक्रेट्स ऑफ नेचर इनने बुक लिखी थी, लुइंग हुक जो थे इनने एक बुक लिखी थी। अभी आपके रिसेंटली जय थी यहाँ पर आपके कार्ल लिनियस के ऊपर आया था कि कार्ल लिनियस ने कौन सी बुक लिखी, आप आपके फायदे का रहेगा, ठीक है, सीक्रेट्स ऑफ नेचर नहीं बोलेगा कोई कि, कि रहस्य कोई नहीं बोलेगा, प्रकृति के रहस्य कोई नहीं बोलेगा, यही लिखा आएगा आपका सीक्रेट्स ऑफ नेचर किसने लिखी थी, ए वी लुइंग हुक ने, इनकी बुक थी एक। 1665 जो आप कह रहे हैं वो सिर्फ उसका है, क्या नाम है आपका, डेड सेल का, डेड लिविंग उसका है कॉक का, जो कि रॉबर्ट हुक ने दिया था, ध्यान रखिएगा। चलिए, क्योंकि नॉन लिविंग के बारे में तो हम लोगों को पता है, लिविंग के बारे में मैंने आपको बताना चाहा थोड़ा सा कि लिविंग सेल कौन सा था, वो आपको पता तो था पर किसने दिया था ये मुझे पूछना था। सीक्रेट ऑफ नेचर बिल्कुल सही बात है, याद रख लीजिएगा, साइड में लिख लीजिएगा। अभी जेल पे पूछा गया है बुक के बारे में, तो ये भी आपका जेल पेरी है तो MP police में भी पूछ सकता है आपसे। चलिए यहाँ पे बताइए, organism made more than one cell, ठीक है, एक से ज्यादा सेल, एक से अधिक कोशिका से बने जीवों का कहा जाता है, क्या कहा जाता है, मल्टी ऑर्गन। बिल्कुल यहाँ पे मुकेश जाट जी, सुरेंद्र जी, बिल्कुल यहाँ पे, बिल्कुल यहाँ पे जो भी राज जी, बिल्कुल राज किलर बॉय, बिल्कुल सही बात है, एकदम किलर आंसर है आपका, सी आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही दे रहे हैं आप लोग। मल्टी जोलोमी कह रहे हैं, मल्टी सेल सेलुलर ऑर्गेनिज्म, यहाँ पर बिल्कुल सी वाला आंसर यहाँ पर सही है, ठीक है। अभी तक अगर किसी ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो उम्मीद है आप लोग वीडियो को लाइक कर देंगे, सभी लोग, सभी लोगों से उम्मीद है मेरे को कि वो वीडियो को लाइक कर देंगे। चलिए नया क्वेश्चन है आपकी आंखों के सामने, जल्दी से बताएंगे, नया क्वेश्चन आ चुका है। चलिए ईवीएस से रिलेटेड क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा अपशिष्ट जल जलोपचार में उत्पाद है, ठीक है, जल्दी से बताएं। Which of the following is are product of the waste water treatment, waste water treatment में है, ठीक है, जल्दी से बताइए। बिल्कुल बहुत कह रहे हैं यहाँ पर सभी लोग, बायोगैस कह रहे हैं यहाँ पे सुरेंद्र जी कह रहे हैं बायोगैस एंड स्लज, यहाँ पर गोबर गैस एवं मल दोनों, ठीक है, यहाँ पर एक जना कह रहे हैं मल, ठीक है, सिर्फ बोथ का आंसर एक ही जने का आया यहाँ पर शायद से।
सी सी कह रहे हैं, राजेंद्र जी भी कह रहे हैं, अभिषेक जी कह रहे हैं, संगीता जी भी कह रहे हैं, बिल्कुल यहाँ पे जो लोग भी यहाँ पे सी ऑप्शन कह रहे हैं, बोथ बायोगैस एंड स्लज, बिल्कुल गोबर गैस एवं मल दोनों, बिल्कुल यहाँ पे सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही जवाब है जी। अभिषेक जी यहाँ पर आपका डी वाला आंसर नहीं होगा, जलवाहक नहीं होगा, यहाँ पर गोबर गैस एवं मल दोनों होगा, ध्यान रखिएगा, सी वाला ऑप्शन करेक्ट है। कोई बात नहीं, डिलीट करने की आवश्यकता नहीं है हमें, ऐसा कोई प्राइज नहीं मिलेगा हमें कि यहाँ पर डिलीट करके कुछ हो जाएगा, कुछ नहीं है। सीखने के टाइम पे ऐसे ही होता है, कुछ भी कर सकते हैं हम लोग। पेपर में गलत नहीं करना है, यहाँ गलती करेंगे चलेगा, ठीक है, पेपर में गलत नहीं करना। मैंने देखता हूँ मैं बहुत से लोग मैसेज डिलीट कर देते हैं, उसकी कोई जरूरत नहीं है, मेरे अलावा कोई नहीं पढ़ रहा है यहाँ पर अभी। चलिए यहाँ पर बताइए, आपसे पूछा गया है यहाँ पे कि a blacksmith hammer a hot piece of iron while making a tool the effect of the force due to hammer is. एक लोहार एक उपकरण बनाने के दौरान लोहे को एक गर्म टुकड़े को घन से पीटता है, बिल्कुल यहाँ पे पीटता है, घनत्व के कारण बल का प्रवाह होगा, जल्दी से बताइए क्या होगा, उसके बाद क्या होगा, सीधे पूछा गया यहाँ पे। वॉल्यूम के रेश, थोड़ा सा क्या है कमेंट देखिए, मैं आपको क्या कह रहा हूँ, ऑप्शन चार रहते हैं जब हमें नहीं क्वेश्चन एक ऐसे टाइप के अगर क्वेश्चन आते हैं तो चारों ऑप्शन पढ़िया करें, चारों ऑप्शन पढ़ने के बाद ही उसका आंसर टिक करा करे, पहला ऑप्शन देख के आंसर मत करा करे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। जो भी लोग कर रहे हैं ऐसा अगर करते हैं वो शेप चेंज कह रहे हैं यहाँ पे सभी लोग, बिल्कुल यहाँ पे कह रहे हैं शेप चेंज होगा, बिल्कुल यहाँ पर जो कि अर्थात आपका सी वाला ऑप्शन है यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब कह रहे हैं आप लोग, सी वाला यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, याद रखिएगा, दिमाग में रखिएगा कि सारे ऑप्शन पढ़ें। देखिए ऑप्शन पढ़ेंगे तभी आपको समझ में आएगा, डेंसिटी भी बदलेगी उसका, वॉल्यूम भी नहीं बदलेगा, शेप बदलेगा उसका, चेंज शेप बिल्कुल यहाँ पे नहीं पता सर जी, कोई बात नहीं, थोड़ा सा आप लोग उसको ध्यान रखेंगे रवि जी तो समझ में आ जाएगा। सीमा जोशी जी भी सी कह रही हैं, बिल्कुल सही जवाब है। चेंज शेप जो भी कह रहा है, सोनम जी भी कह रहे हैं, बिल्कुल जो लोग भी शेप चेंज कह रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है। चलिए यहाँ पर बताइए क्या पूछा गया यहाँ पर, चलिए यहाँ पर बताइए आपसे, ये आपको मैंने केमिस्ट्री की क्लास जब ली थी जब मैंने आपको ये क्वेश्चन कराया था, ठीक है, अब देखता हूँ कितने लोग ये चीज़ें। चलिए यहाँ पे पूछा गया है जब तांबा धातु के कुछ टुकड़े को एक बीकर में जिसमें तनुकृत सल्फ्यूरिक अम्ल, ठीक है, है उसमें डाल दिया जाता है तब क्या होगा, जल्दी से बताइए। बिल्कुल यहाँ पे राजेंद्र जी बिल्कुल यहाँ पर सही कह रहे हैं आप। चलिए बिल्कुल यहाँ पर सुरेंद्र जी भी कह रहे हैं बिल्कुल सही जवाब। जो लोग भी कह रहे हैं नो रिएक्शन टेक प्लेस, यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब कह रहे हैं नो रिएक्शन टेक प्लेस। मैंने बिल्कुल बताया था कि जो कॉपर मेटल होता है हमारा वो डाइल्यूट सल्फ्यूरिक, डाइल्यूट के साथ रिएक्शन नहीं करता, कंसंट्रेटेड, या आप कंसंट्रेटेड को क्या कहते हैं, तनु के, तनु तो उसको कहते हैं, हिंदी में देख लीजिए कंसंट्रेटेड को क्या कहते हैं, कंसंट्रेटेड के साथ रिएक्शन करता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, बिल्कुल यहाँ पर ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे कोई भी रिएक्शन नहीं होगी, बिल्कुल यहाँ पे नो रिएक्शन टेक प्लेस यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है।
चलते हैं नए क्वेश्चन के ऊपर। बिल्कुल नो रिएक्शन, बिल्कुल बी वाला यहाँ पर सही उत्तर है, ठीक है। कॉपर आपका जो है तांबा है जो आपका, वो डाइल्यूट के साथ रिएक्शन नहीं करता है, ठीक है, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्शन नहीं करेगा वो। चलिए यहाँ पर रिलेशन पूछा गया है आपसे। चलिए दो भिन्न विभिन्न, चलिए दो विभिन्न जीवों में संबंध जो एक साथ रहते हैं और परस्पर लाभान्वित है, जल्दी से बताइए वो कौन सा है, जल्दी से बताइए यहाँ पर कौन सा है। यहाँ पर आ गया है अंजलि जी का आंसर, बिल्कुल यहाँ पे सुरेंद्र जी आपसे पहले आंसर कर दिया उनने बहुत ही स्पीड में, ठीक है, बहुत ही मतलब कंपटीशन वाला काम हो गया यहाँ पर अब। बिल्कुल यहाँ पे सिम्बायोटिक जो लोग भी कह रहे हैं, कुछ लोग कह रहा है सिम्बायोटिक सिम्बायोटिक, बिल्कुल यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, एक साथ रह रहे हैं उनको कोई दिक्कत नहीं है, सिम्बायोटिक यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है आपका बी, ठीक है। मैंने इसका लाइकेन इसका एग्जाम्पल दिया था आप लोगों को, ठीक है, लाइकेन के बारे में मैंने बोला था, सहजीवी यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, सिम्बायोटिक रिलेशन है, बिल्कुल यहाँ पे जो रिलेशन है जिनको कोई टुगेदर साथ में रहते हैं, मैनुअली बेनिफिटेड, कोई दिक्कत नहीं है। लाइकेन बिल्कुल यहाँ पे अंजलि जी बिल्कुल सही जवाब है आपका, जिसमें एल्गी और आपका क्या है कवक यहाँ पर साथ में रहता है। चलिए आगे चलते हैं यहाँ पर। चलिए जो आप परजीवी हो जाए, परजीवी होता है जैसे कि दूसरे उस पर डिपेंड होता है, ध्यान रखिएगा, पैरासिटिक परजीवी लिखा हुआ है जो। चलिए यहाँ पर इग्निशन के बारे में आया है, what is the ignition temperature, प्रज्वलन तापमान क्या है, जल्दी से बताइए क्या होगा। चलिए यहाँ पर बताइए क्या होगा इसका आंसर, प्रज्वलन तापमान क्या है। आगे बढ़ते हैं, उससे क्वेश्चन आ जाएगा, दिक्कत मत लीजिए। हाँ बिल्कुल यहाँ पे अंजलि जी पंजा फंजी और एल्गी यहाँ पर बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। चलिए नया क्वेश्चन आ गया आपके आंखों के सामने, जल्दी से ignition temperature, what is the ignition temperature आपसे पूछा गया है, जल्दी से बताएंगे। यहाँ पर सभी लोग सी की तरफ जा रहे हैं, lower temperature at what is the substance catch fire, बिल्कुल है न्यूनतम तापमान जिस पर जिस पर एक पदार्थ अग्नि पकड़ लेता है, बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब है जो कि आपका सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही कह रहे हैं आप लोग, सी ऑप्शन है यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है आपका, बिल्कुल सही जवाब सुरेंद्र जी, सोनम जी, बिल्कुल यहाँ पे अंजलि जी, बिल्कुल सभी लोग सही उत्तर कर रहे हैं। चलिए आगे चलते हैं नए क्वेश्चन के ऊपर हम लोग। Cuscuta growing on tree at shrubs in example of, पेड़ों में और झाड़ियों पर बढ़ती अमरबेल किसका उदाहरण है, ठीक है, अमरबेल किसका उदाहरण है, जल्दी से बताएंगे यहाँ पे क्या आंसर होगा आपका, ठीक है, इसका आंसर क्या होगा आपका, इसका आंसर क्या होगा, अभी थोड़ा मैंने बताया था, ठीक है, यहाँ पर कह रहे हैं, यहाँ पे पैरासाइट कह रहे हैं यहाँ पर, परजीवी कह रहे हैं यहाँ पर, बिल्कुल यहाँ पर सभी जवाब कह रहे हैं परजीवी। देखिए परजीवी होता है, बिल्कुल सही जगह है। देखिए पेड़ हो गया, खंबा हो गया, कुछ भी हो गया, यहाँ पर हम लोगों ने एक बेल देखी ऐसे ऐसे करके उस पर चढ़ती रहती है, ठीक है, वो तो दूसरे पे डिपेंड रहती है, ठीक है, उसके बारे में अब बता रहे हैं परजीवी, ठीक है। अब आपको तो सेप्रोफाइटिक के बारे में पता है, मृतजीवी जो मरे हुए जो अपना भोजन प्राप्त करता है, ठीक है, जो डेड एंड डिके जो मरे हुए जीव होते हैं उनसे मतलब अपना भोजन प्राप्त करता है, जिसको हम कहते हैं सेप्रोफाइटिक। देखिए ऑटोट्रॉफ्स होता है जो खुद का भोजन स्वयं तैयार करता है, ठीक है, ऑटोट्रॉफ्स होते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ये बेसिक क्वेश्चन है, अभी आपके एनटीपीसी में आया था ये क्वेश्चन, अभी मैं एनटीपीसी का देख रहा था तो वहां पे मैं ये क्वेश्चन मिला था, आपसे पूछा गया था ऑटोट्रॉफ्स के बारे में। चलिए यहाँ पर बताइए, यहाँ पर नया क्वेश्चन आ गया है। चलिए यहाँ पे पूछा गया, जल्दी से बताएंगे। आपसे पूछा है the organism which constantly change its shape and position. बिल्कुल यहाँ पे शेप एंड पोजीशन आ गया लिखा हुआ, हमें समझ में आ गया हमें क्या आंसर करना है। बिल्कुल यहाँ पर बताइए यहाँ पर क्या आंसर होगा। शेप एंड चेंज की बात हो गई है यहाँ पे, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है हमें। अमीबा कह रहे हैं, मेरे को सभी के आंसर देखना है मेरे को, जितने भी लोग यहाँ पे देख रहे हैं, कितने लोग, बिल्कुल यहाँ पर सभी लोग आंसर कह रहे हैं, बिल्कुल यहाँ पे सोलह लोग देख रहे हैं, सोलह के सोलह करेक्ट होने चाहिए आंसर। चलिए बी कह रहे हैं, बिल्कुल अमीबा यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है यहाँ पर, जो कि आपका बी वाला ऑप्शन है, बिल्कुल अमीबा यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। ये एक कोशिका यानी कि यूनिसेलुलर होता है, ध्यान रखिएगा, प्रोटोजोआ का एग्जाम्पल होता है ये। चलिए यहाँ पर आगे बढ़ते हैं हम लोग, बी वाला ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है आपका। आगे चलते हैं, नया क्वेश्चन आ गया है, टेम्परेचर से रिलेटेड कुछ आया है, क्या है कि गर्म पानी का तापमान इस उदाहरण के प्रयोग में मापा जाता है। चलिए यहाँ बता रहे हैं, उपकरण, माफ कीजिएगा उदाहरण पढ़ लिया मैंने, उपकरण लिखा हुआ है, ठीक है, उपकरण, गर्म पानी का तापमान इस उपकरण के प्रयोग से मापा जाता है। The hot temperature of hot water is measure using, क्या मेजर किया जाता है, किससे मेजर किया जाता है, ठीक है, clinical thermometer, digital thermometer, maximum minimum thermometer या लेबोरेटरी थर्मामीटर। जल्दी से बताइए। यहाँ पे मैक्सिमम मिनिमम थर्मामीटर आया है, जो कि अंजलि जी का उत्तर बिल्कुल सही है, सुनीता जी का उत्तर सही है यहाँ पे, बिल्कुल। सोनम जी उत्तर गलत है आपका, ध्यान रखिएगा। यहाँ पर जो आपका लेबोरेटरी थर्मामीटर होता है उससे यूज किया देखा जाता है, ध्यान रखिएगा। डी वाला ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है, दिमाग में रखिएगा। आपसे पूछा गया यहाँ पे temperature of hot water is measured using, गर्म पानी पे तापमान इस उपकरण का प्रयोग से मापा जाता है। गर्म पानी का जो टेम्परेचर नापा जाता है किस उपकरण से नापा जाता है, यहाँ पर आपका लेबोरेटरी थर्मोमीटर के नाम से, ठीक है, बिल्कुल यहाँ पे ध्यान रखिएगा, क्लिनिकल थर्मोमीटर मत लगा दीजिएगा।
चलिए आगे चलते हैं यहाँ पर हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन आया है, अगर आप लोगों ने पूरे ऑप्शन पढ़े और पूरे ऑप्शन पढ़ने के बाद क्वेश्चन समझ गए तो आपको समझ में आ जाएगा। देखिए उसने कैसे घुमा के पूछा आपसे, फिर घुमा के पूछा मतलब लैंग्वेज बना के पूछ लिया कि ब्रेड टोस्टर के के टूटे हुए हैंडल, ठीक है, को बदलने के लिए, टूटा हुआ हैंडल है उसको बदलने के लिए आप निम्न में से कौन सा पदार्थ पसंद करेंगे, ठीक है। पसंद के हिसाब से पूछा है आपसे, मतलब जो वर्क करे, ऐसा नहीं है कि हमें तो सोना पसंद है तो सोने का बना दो, ठीक है। वुड कह रहे हैं यहाँ पर, बिल्कुल यहाँ पे देखिए लिख भी दिया है मुकेश जी ने, बिल्कुल यहाँ पे वो गर्म नहीं होगा, बिल्कुल यहाँ पे सही जवाब है, कंडक्शन नहीं होगा उसमें, बिल्कुल यहाँ पे सही जवाब है वुड यानी कि लकड़ी, बिल्कुल सही जवाब कहा है। बाकी आप ये तीनों मटेरियल अगर यूज कर लेंगे तो अगर आप अगर तपेली है, आपका ब्रेस्ट टोस्टर, टोस्टर है वो गर्म होगा तो आपका हैंडल भी गर्म हो जाएगा, पर आप लकड़ी करेंगे जो कि कंडक्शन नहीं होता इसमें, बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब है आपका, जो कि अर्थात डी वाला ऑप्शन है, बिल्कुल सही जवाब है, नो कंडक्शन टेक प्लेस, बिल्कुल यहाँ पे अंजलि जी बिल्कुल सही कहा है। हाँ हाथ नहीं जलेगा, बिल्कुल एकदम डिस्क्रिप्शन के साथ मुकेश जी बिल्कुल सही लिख रहे हैं। हाँ बिल्कुल देखिए, चलिए यहाँ पर आगे चलते हैं। यहाँ पर वुड हैज नो इलेक्ट्रॉन, नहीं इलेक्ट्रॉन तो होते हैं उसमें पर वो पास नहीं कर सकता, ठीक है, ऐसा नहीं है कि उसमें इलेक्ट्रॉन नहीं होते। ये देखिए बहुत अच्छी चीज़ है, इलेक्ट्रॉन तो होते हैं पर वो पास नहीं कर सकता, ठीक है, एक ही जगह पे निर्धारित रहता है, मूव नहीं कर सकता वो। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए बहुत ही बेसिक सा पॉइंट था, सबको लगता नहीं होता है, होते हैं पर वो मूव नहीं कर सकता, फ्री नहीं होते, बिल्कुल यहाँ पर लिखा है। चलिए यहाँ पर बताइए, नया क्वेश्चन है, बिल्कुल नया क्वेश्चन आ चुका है आपको, राइजोबियम के बारे में आया है यहाँ पर। What is the importance of rhizobium, ठीक है जल्दी से बताइए राइजोबियम का क्या महत्व है। बिल्कुल यहाँ पे देखिए कितने बढ़िया, मतलब सुरेंद्र जी एकदम खटाक से आंसर टिक कर देते हैं। बिल्कुल यहाँ पर मतलब लग रहा है मेरे को कि science बहुत सही चल रही है, पंद्रह में से तो पंद्रह तो बनेंगे ही, अभी तो दस की प्लस के ऊपर ही तैयारी हो चुकी है, मतलब दस तो बनने ही है, दस से बारह तो कहीं नहीं गए मतलब। हाँ बिल्कुल यहाँ पर जो कह रहा है यहाँ पे कि नाइट्रोजन, यहाँ पे जो भी लिखा, बिल्कुल यहाँ पर जो कह रहा है कंपाउंड नाइट्रोजन नहीं, फिक्सेशन ऑफ एटमॉस्फेरिक, बिल्कुल यहाँ पे जो भी सेकंड वाला ऑप्शन कह रहा है, बिल्कुल यहाँ पर उनका option it fix atmospheric nitrogen, बिल्कुल यहाँ पे सही कह रहे हैं। देखिए ये वायुमंडल नाइट्रोजन को स्थिर करता है, बिल्कुल सही जवाब है यहाँ पर, ध्यान देखिएगा। बिल्कुल यहाँ पे नाइट्रोजन, आगे चलते हैं हम इसकी बात करेंगे, नाइट्रोजन को फिक्स करता है, बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब कह रहे हैं आप लोग, बी वाला उत्तर यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है। चलिए आगे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं हम लोग। चलिए यहाँ पर बताइए, मॉर्फोसिस के ऊपर आया है क्वेश्चन आपका, ठीक है, इसमें से कौन सा स्टेटमेंट रॉन्ग लिखा हुआ है, जल्दी से बताएंगे कौन सा स्टेटमेंट रॉन्ग लिखा हुआ है। बिल्कुल चलिए नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करता है, बिल्कुल यहाँ पे सही कह रहे हैं। चलिए यहाँ पर बिल्कुल नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, आप choose the statement that is wrong about metamorphosis. उम्मीद है आपने पूरा क्वेश्चन पढ़ लिया होगा।
बिल्कुल यहाँ पर आंसर आने लग गए हैं। बिल्कुल यहाँ पर सभी लोग बी कह रहे हैं, बी की तरफ सभी लोग जा रहे हैं कि अंडा सीधा सीधा एवं एक जीव से उनकी विशेषताओं के साथ जो एक वयस्क में होते हैं बाहर आता है। बिल्कुल ये गलत बात है, बिल्कुल सही बात है, सही जवाब दिया है आप लोगों ने, एकदम बी वाला, एकदम सौ पे सटीक आंसर बी वाला उत्तर यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। अगर आप लोग कंटिन्यूसली वीडियो देख रहे होंगे, लगातार डेली वीडियो देखते होंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें पता चलती जाएगी, बहुत सारी चीज़ें। आप देखिए ये क्वेश्चन है, इससे रिलेटेड मैंने आपको चीज़ें बताई थी। अब जिसको पता होगा या फिर आज कोई ज्वाइन करा है तो पुरानी वीडियो ज़रूर देखें, ये क्वेश्चन वो सॉल्व कर देगा, ये क्वेश्चन वो सॉल्व कर देगा, क्योंकि ये क्वेश्चन मैंने फिजिक्स की क्लास में लिया था आपकी, ठीक है, फिजिक्स था। अब आपको सॉल्व करना है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर कह रहे हैं अभिषेक जी कह रहे हैं 2017 के previous year paper में था। बिल्कुल ये previous year paper से लिए गए हैं सारे क्वेश्चन, ठीक है, पर स्पेशली किसी एक पेपर से नहीं लिया गया, previous year paper से लिया गया है बस। चलिए 45 यहाँ पर कहा जा रहा है कि आपसे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर 45 किस किस का आंसर आता है और कितने लोगों का 45 आता है। मैं ठीक है, यहाँ पे सुरेंद्र जी का तो आंसर आ चुका है, उनने लिखा है 90। देखिए यही मैं कह रहा था कि आपके साथ दिक्कत क्या है, आपने अब सुरेंद्र जी ने बढ़िया आंसर करा था एकदम 90 और उनका उत्तर एकदम सही था बिल्कुल, पर उनने उनका उत्तर डिलीट कर दिया। अपने आप पे विश्वास रखना है, भीड़ कुछ भी आंसर करे, ठीक है, अपने आप पे विश्वास रखना है। चलिए मैंने आपको क्या बताया था कि आपको एक रिफ्लेक्स एंगल, ये देखिए आपका ये एंगल होता है, सरफेस होती है, ठीक है, यहाँ से आपका क्या आता है, इंसिडेंट रे आती है, ये नॉर्मल रे आपके बीच में रहती है, इंसिडेंट रे आती है आपकी, सीधी बनाता हूँ मैं, टेढ़ी बन गई, नॉर्मल जो रहती है ये आपकी, ये इंसिडेंट रे आती है यहाँ पर, ठीक है, ये यहाँ पे कह रहा है जो इंसिडेंट एंगल, ठीक है, ये रे आती है यहाँ से और आपकी यहाँ से बाहर हो जाती है, कौन सी, तब बाहर होती है तो इसे कहते हैं हम रिफ्लेक्शन रे, रिफ्लेक्टेड रे। ये जो दोनों एंगल होते हैं ये आपके सेम होते हैं, ये आपके दोनों के सेम होते हैं, मैंने आपको एक्सप्लेन किया था, ये दोनों सेम होते हैं, आपके सेम होते हैं मतलब इक्वल होते हैं। Angle uh incident ray is equal to angle of reflection ray, दोनों इक्वल होते हैं। अभी आपको उसने बता दिया कि एक आपका जो एंगल है वो 45 डिग्री का है इंसिडेंट रे का आपका, तो 45 लिखा, अगर ये 45 है तो ये भी 45 है, तो इन दोनों का टोटल कितना हुआ, 90 हुआ। ये बाकायदा आपका हो गया, एंगल निकल गया। बिल्कुल यहाँ पे मुकेश जाट जी बिल्कुल सही कहा है, मैंने बाकायदा आपको समझाया था। चलिए आगे चलते हैं। बस आपसे पूछा क्या है, कितने का एंगल दिया, ऐसा नहीं है 45 का ही दे दिया है, कभी दूसरा एंगल दे दिया तो उसके बेस के हिसाब से आपको उसको सॉल्व करना पड़ेगा। बिल्कुल यहाँ पे इंसिडेंट रे 45, रिफ्लेक्टेड रे भी 45 हो जाएगा, उस हिसाब से वो 90 एंगल बनाएगा। बिल्कुल यहाँ पर सही है, उनके बिटवीन का पूछा था, इंसिडेंट रे और रिफ्लेक्टेड रे के बीच का एंगल कितना बनेगा।
चले जी सीमा जोशी जी, नया क्वेश्चन आ चुका है आपकी आंखों के सामने कि ये कुएं से पानी निकालने के लिए रस्सी को, जल्दी से बताइए रस्सी को क्या करना पड़ता है। देखिए कैसा क्वेश्चन है, नॉर्मल सा क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए हमें। बुलेट कह रहे हैं यहाँ पर सभी लोग खींचना, खींचा जाता है, बिल्कुल यहाँ पे सही जवाब है। तो बच्चों वाला क्वेश्चन था, खींचा जाता है। देखिए ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं आपके डेली science पे जो होता है निर्धारित। बी वाला ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, सभी लोग बी ऑप्शन कह रहे हैं। अरे डी ऑप्शन कह रहे हैं, पुश की कहाँ जरूरत पड़ती है उसमें, पुश कह रहे हैं यहाँ पर सनीता जी आप कह रहे हैं पुश, डी वाला कह रहे हैं। वहाँ पे धकेलने की आवश्यकता नहीं होती है, वो तो खुद ही उसमें ग्रेविटी वर्क करती है, तो वो नीचे खुद ही चली जाती है बाल्टी हमारी, ठीक है। फिर हम कुएं से पानी क्या करते हैं, पुल करके करते हैं, रस्सी को खींचा जाता है, ऐसी व्हील लगा होता है और ये बाल्टी होती है हमारी, रस्सी को बाकायदा खींचा जाता है इस पर, यहाँ पे एक व्यक्ति खड़ा होता है, ये इसको पुल करता है, तो क्या है, खींचा जाता है। बिल्कुल यहाँ पर बी वाला आंसर है आपका, ठीक है। थोड़ा सा सारे ऑप्शन को पढ़िए। हाँ धकेरा और पुश करेंगे वो किसी और चीज में है, यहाँ पर नहीं है। चलिए यहाँ पर आगे चलते हैं। यहाँ पर चलिए आपसे पूछा गया है रे, रेशम प्राप्त करने के लिए रेशम कीट का पालन को कहते हैं। चलिए रेशम कीट पालन करने के लिए मतलब रेशम पाने के लिए रेशम कीट पालन को क्या कहते हैं, यहाँ पर आपको बताना है। बिल्कुल यहाँ पर देखिए मधुमक्खी के पालन को हम लोग एपीकल्चर कहते हैं, तो यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर गलत हो गया, ठीक है। बिल्कुल एपीकल्चर देखिए यहाँ पर मधुमक्खी, मधुमक्खी से आपको मिलता है क्या रेशम? आपको मधुमक्खी से नहीं मिलता है। मधुमक्खी से आपको क्या मिलता है? हनी मिलता है, शहद मिलता है, ठीक है रे। यहाँ पर सेरिकल्चर जो लोग भी यहाँ पर कह रहे हैं बिल्कुल यहाँ पर रेशम उत्पादक, देखिए यहाँ पर लिखा भी है, आप लोग कैसे गलत कर रहे हैं। अगर आपको नहीं भी पता है तो भी आपको रेशम कहाँ से मिल रहा है, रेशम उत्पाद। यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर सेरिकल्चर अंजलि जी बिल्कुल यहाँ पर सही कह रहे हैं सभी लोग, आ, बिल्कुल मुकेश जाट जी बिल्कुल सही है यहाँ पर, सुनीता जी बिल्कुल सही उत्तर कह रहे हैं, सोनम जी का भी उत्तर बिल्कुल सही है, बी वाला उत्तर यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। चलिए आगे हॉर्टिकल्चर के बारे में पता करिएगा, हॉर्टिकल्चर का क्या होता है, ठीक है। एपीकल्चर तो सभी को पता है, सेल्वीकल्चर के बारे में पता करिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। नॉर्मल सा क्वेश्चन है ये, ध्यान रखिएगा, आपको ये मत कीजिएगा सर ये जीके का क्वेश्चन है। चलिए यहाँ पे आपसे पूछ रहा है उत्तराखंड में वन अग्नि इसका उदाहरण है, जल्दी से बताएंगे। The forest fire in Uttarakhand is a example of, ठीक है। अरे वो तो नाम लिखा हुआ आपको पता करना पड़ेगा किसका है, हमेशा थोड़ी ना है कि नाम के हिसाब से आपका दे देगा। जल्दी से बताइए यहाँ पर। चलिए यहाँ पर बताइए, आपसे पूछा गया है forest fire in Uttarakhand, forest fire in Uttarakhand यहाँ पे स्पॉन्टेनियसली कंबशन कह रहे हैं यहाँ पर कुछ लोग, अभिषेक जी कह रहे हैं एक्सप्लोजन, एक्सप्लोजन बम में होता है।
ठीक है, रैपिड कंबशन यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर सही कह रहे हैं, यहाँ पर सी वाला बी वाला उत्तर जिनने भी कहा है बिल्कुल यहाँ पर सही कह रहे हैं, स्लो नहीं होता, रैपिड तेज दहन यहाँ पर बिल्कुल बी वाला उत्तर यहाँ पर बिल्कुल सही है। देखिए द फॉरेस्ट फायर, फॉरेस्ट में आग लगने वाले उत्तराखंड में वन वन अग्नि इसका उदाहरण है, किसका यहाँ पर रैपिड कंबशन का, ठीक है, ध्यान रखिएगा यहाँ पर बी वाला उत्तर है कि विकास पटेल जी ने दिया है और सीमा जी ने उत्तर दिया है, बिल्कुल सीमा जी सही उत्तर है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। चलिए यहाँ पर पूछा गया है, चलिए कृषि का इतिहास इस इसके शुरुआत में विकसित, चलिए आपको ये मत बोलिएगा जीके का क्वेश्चन है ये, ईवीएस में आता है ये भी। चलिए जल्दी से बताएंगे यहाँ पर कृषि का इतिहास इसके शुरुआत में विकसित हुआ, जल्दी से बताइए। ए ऑप्शन के लिए हैं बिल्कुल नव पाषाण काल यहाँ पर कह रहे हैं, बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब है भैया, नियोलिथिक पीरियड बिल्कुल यहाँ पर सही कह रहे हैं, जो भी उत्तर ए कह रहे हैं बिल्कुल सही उत्तर है यहाँ पर ए वाला। यहाँ पे मुकेश जाट जी को बिल्कुल सही उत्तर था, पहली फुर्सत में उनने आंसर किया यहाँ पर। अंजलि जी, राजेंद्र जी, सीमा जी, बिल्कुल सोनम जी, सभी लोग, विकास पटेल जी बिल्कुल यहाँ पर सही कह रहे हैं आप लोग। चलिए आगे चलते हैं नए क्वेश्चन की तरफ हम लोग। चलिए ये क्वेश्चन आ गया है बाकायदा, आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है जल्दी से बताएंगे। A plant need nitrogen to produce protein, सबसे पहले प्लांट को क्या जरूरत पड़ती है नाइट्रोजन की, क्यों प्रोटीन प्रोड्यूस करने के लिए, यहाँ हमारा फैक्ट क्लियर हो गया है। They get nitrogen in the form of, तो उन्हें नाइट्रोजन किसके द्वारा मिलता है ये बताइए। चलिए प्रोटीन उत्पन्न करने के लिए पौधे को नाइट्रोजन की आवश्यकता होती है, बिल्कुल सही है, वह नाइट्रोजन को इस रूप में प्राप्त करते हैं। आंसर दीजिए, अमोनिया के रूप में यहाँ पे कह रहे हैं, वो लोग किस रूप में प्राप्त करते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पर बताया है बिल्कुल, यहाँ पर कुछ लोग पीछे चल रहे हैं, लाइव बटन आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा यहाँ पे लेफ्ट साइड, उसको प्रेस कर लीजिए तो आप लोग वीडियो के साथ आ जाएंगे। चलिए बी ऑप्शन कह रहे हैं यहाँ पर, बिल्कुल यहाँ पर बी ऑप्शन जो भी कह रहे हैं यहाँ पर बिल्कुल सही है, nitrate salt from the soil in the soluble form, बिल्कुल यहाँ पर सही कह रहे हैं कि मृद से विलय रूप में नाइट्रेट लवण, बिल्कुल सही जवाब है। देखिए अगर पेड़ों के पेड़ों में, ठीक है, पेड़ों में अगर जमीन में, पेड़ों की जो जमीन होती है उसमें अगर नाइट्रोजन की कमी हो जाए तो उनको प्रोटीन नहीं मिलेगा, अगर उनको प्रोटीन नहीं मिलेगा तो वो क्या करेंगे, नाइट्रोजन की कमी हो जाएगी तो वो क्या करेंगे, जितने भी पक्षी होंगे अपन भी होंगे वो अपन को भी खा जाएंगे, ठीक है, अपने को भोजन बना लेंगे प्रोटीन की कमी के कारण। वो लोग नाइट्रोजन की कमी अगर उनको हो गई तो वो प्रोटीन के लिए अपन को भी खा जाएंगे, ठीक है, पक्षी जो होंगे उनको भी खा जाएंगे जो भी आसपास होंगे। इसलिए अफ्रीका वगैरह में क्या होता है, जो प्लेसें होती हैं इसमें ज़मीनों में क्या होता है, नाइट्रोजन की कमी हो जाती है तो वहाँ पे वो कीटभक्षी बन जाते हैं। हाँ बिल्कुल।
जाते हैं, बिल्कुल यहाँ पे सही जवाब है। नाइट्रोजन करने के लिए वो लोग क्या कर, ये काम करते हैं। फिर वो आजू बाजू के जो चीज़ें होती हैं पक्षी वगैरह उनको खाने लग जाते हैं अपनी नाइट्रोजन की कमी को दूर करने के लिए। चलिए यहाँ पर नया क्वेश्चन आ गया है। यहाँ पे strength of an electromagnet depend on, एक विद्युत चुंबक की क्षमता इस पर निर्भर करती है। क्वेश्चन को पूरा पढ़ेंगे आंसर समझ में आ जाएगा। चलिए यहाँ पर बताइए, चलिए बिल्कुल यहाँ पर सही बताए, बिल्कुल current passing through the coil बिल्कुल उस पर डिपेंड करती है। द नंबर ऑफ कॉइल्स, बिल्कुल जितनी ज़्यादा कॉइल्स होंगी उसमें वो गोल गोल लगी होती है जो, ठीक है। बोथ यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब कह रहे हैं आप लोग। बी वाला, डी वाला उत्तर यहाँ पर बिल्कुल सही है, ए और बी दोनों आंसर है आपका। विच मेरा core in the coil in the mat, ठीक है। यहाँ पर बी वाला उत्तर, यहाँ पे सी वाला और डी वाला उत्तर आपका बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। बोथ ए और बी यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है। बिल्कुल अंजलि जी बिल्कुल सही है यहाँ पर, विकास जी बिल्कुल सही, सुरेंद्र जी बिल्कुल ए बी ए बी कह रहे हैं, बिल्कुल सही जवाब है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। इस बात पे सभी लोग क्या कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आप लोगों ने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो, ठीक है दोस्तों। जल्दी से एक बार वीडियो लाइक कर देंगे आप लोग। चलिए नया क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन के सामने, जल्दी से बताएंगे। नया क्वेश्चन आ चुका है, 5000 क्वेश्चन के बारे में मैं, मैं आपको बता चुका हूँ। 5000 प्लस science के क्वेश्चन आपको ट्रिकी ND Classes पे मिलेंगे बाकायदा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे रखी है चैनल की, आप जाके सब्सक्राइब कर सकते हैं और बाकायदा ये आपको नूतन मैम पढ़ाएंगी, ठीक है। चलिए यहाँ पर बताइए, आपसे पूछा गया है कि the process of in the oxygen is release and carbon dioxide consume, उस प्रक्रिया का नाम बताएं जब कार्बन डाई ऑक्सीजन प्रोसेस ली जाती है, ऑक्सीजन उत्सर्जित की जाती है और कार्बन डाइऑक्साइड उपभोग की जाती है। जल्दी से बताइए, फोटोसिंथेसिस बिल्कुल सही जवाब है। बेसिक सा क्वेश्चन था, सभी को मालूम है। सी वाला उत्तर यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, फोटोसिंथेसिस। अंजलि यादव जी, मुकेश जाट जी, सभी लोगों का सही आंसर आ रहा है। ये तो गलत होना ही नहीं चाहिए, तो नंबर कमाने वाले नंबर है। science में जो इजी हो, जो एक दो देखे पाँच तीन दो चार ही क्वेश्चन टफ आएंगे, तीन चार ही टफ आते हैं जो ऐसा लगता है हमें कि नहीं बन रहे होंगे, बाकी एक ही शायद से एक दो ही नए क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, बाकी तो सब रिपीटेड ही होते हैं। चलिए देखिए आपसे पूछा है यहाँ पे largest gland in human body, जल्दी से बताइए largest gland in human body, मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि है कौन सी है? सभी लोग करेंगे, सभी के सही आंसर आने चाहिए इसमें, किसी का भी गलत नहीं आना चाहिए, किसी का भी गलत नहीं आना चाहिए। यहाँ पर सभी लोग लीवर लीवर कह रहे हैं, बिल्कुल यहाँ पर सभी लोग कह रहे हैं लीवर। चलिए बिल्कुल लीवर से, बिल्कुल यहाँ पर लीवर से कह रहे हैं। चलिए लीवर से कौन सा जूस निकलता है जल्दी से बताइए, कौन सा जूस निकलता है जल्दी से बताइए। लीवर यहाँ पर आपका सही उत्तर है एकदम बी वाला, लीवर से जूस निकलता है, कौन सा जूस निकलता है जल्दी से बताइए। यकृत कह रहे हैं, यकृत को से जूस क्वेश्चन आता है, कौन सा जूस प्रोवाइड होता है वहां से।
बिल्कुल जल्दी से किसको याद आ रहा है दिमाग में, जल्दी से लिख दीजिए। बिल्कुल यहाँ पर आ गया है कमेंट, फटाफट दिमाग में नहीं आ रहा। देखिए बाइल जूस यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है। बाइल जूस यहाँ पर किससे, लीवर से होता है, जो कि आपके गैल ब्लैडर में स्टोर होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, मैंने बताया था आप लोगों को पिछली क्लासों में। चलिए आगे चलते हैं अलग ही क्वेश्चन की तरफ, अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। चलिए नया ऑप्शन आ गया आपकी आंखों के सामने, सभी लोग पढ़ेंगे और ध्यान से आंसर देंगे। जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा आपका, जल्दी से बताइए। आपसे पूछा गया इन सॉलिड, ठीक है, ठोस में सामान्यतः ऊष्मा का स्थानांतरण इस प्रक्रिया द्वारा होता है। जल्दी से बताएंगे कि ठोस में generally heat is transfer by the process of. बिल्कुल यहाँ पर सभी लोग, नेट का बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो रहा है, आप लोगों की चैट रुक जाती है यहाँ पर। सभी लोग सी सी कह रहे हैं, कंडक्शन कंडक्शन, सभी लोग यहाँ पर कंडक्शन कह रहे हैं, सभी लोग अलग अलग आंसर कर रहे हैं। कंडक्ट रेडिएशन, अरे रेडिएशन नहीं होता, सूर्य से जो किरण आती है वो रेडिएशन पे आती है, ठीक है। कंडक्शन कह रहे हैं यहाँ पर सभी लोग, कंडक्शन, बिल्कुल यहाँ पर जो लोग भी कंडक्शन कह रहे हैं उनका उत्तर बिल्कुल सौ पे सटीक है। कंडक्शन यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, जो कि आपका क्या उत्तर है यहाँ पर, कन्वेक्शन भी नहीं होगा आपका, कन्वेक्शन भी नहीं होगा, कंडक्शन, ठीक है। कंडक्शन यानी अर्थात आपका सी वाला ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल यहाँ पे सही है, कंडक्शन होगा। बिल्कुल यहाँ पे हीट ट्रांसफर का काम करता है, कंडक्शन करता है। अभी हमने ऊपर वुड का काम पढ़ा था, वुड का एग्जाम्पल पढ़ा था कि उसका हैंडल टूट गया था तो वो क्या नहीं करेगा, मैंने तभी आपको बताया था कि वो लकड़ी का यूज करेगा, तो जिसका वो उसका तप, जो भी टोस्टर होगा वो गर्म होगा तो उसको वो हीट नहीं लगेगी। तो हीट को ट्रांसफर करने का काम कौन कर रहा है, ट्रांसफर की बात कर रही है, मैंने बोला था कंडक्शन, ठीक है, नो चालन, बिल्कुल यहाँ पे सही है, कंडक्शन यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है। इससे क्वेश्चन आता ही है, ध्यान रखिएगा, कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन, इनसे क्वेश्चन आता ही है, किसी ना किसी को ये क्वेश्चन मिल जाएगा आपको। चलिए यहाँ पे बताइए, आपसे पूछा गया है सोना, चांदी और प्लेटिनम जैसे धातु इसके रूप में पाए जाते हैं, जल्दी से बताइए किसके रूप में पाए जाते हैं। बहुत ही बढ़िया, हमने कम से कम 40 से ऊपर क्वेश्चन रहते हैं, हमेशा 40-45 से ऊपर क्वेश्चन रहते हैं, तो थोड़ा सा एकदम सब्र करके बैठिया करें आप लोग, ऐसे भगा मत करें फटाफट, क्योंकि क्वेश्चन बहुत चुनिंदा होते हैं, मैं बहुत छांट बीन के लेकर आता हूँ क्वेश्चन आपके लिए कि ये वाला पता होना चाहिए आपको। चलिए यहाँ पर, यहाँ पर फ्री मेटल कह रहे हैं, बिल्कुल यहाँ पर फ्री मेटल यानी मुक्त धातु यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। देखिए एक एक पॉइंट भी लिख के लेकर आता हूँ कि मेरे को इस पॉइंट पे आपको ये बताना है। अब जैसे आपसे मैं पूछ रहा हूँ कि मिनरल और ऑयल ओर्स में क्या आंसर है, या खनिज और ऐसा क्या अंतर होता है।
मिनरल्स क्या होते हैं जो हमें धरती से प्राप्त होते हैं। मिनरल्स अर्थ में आपको पता है मिनरल्स क्या होते हैं, हमारे नेचुरल सब्सटेंस होते हैं जो हमें अर्थ से मिलते हैं, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल से ले लीजिए, कॉल ले लीजिए, ठीक है, कोल ले लीजिए, सॉल्ट ले लीजिए, और क्या होता है, मेटल्स होती है, धातु, ठीक है। और क्या होता है, ऑयल होता है, हमें ऑयल भी मिलता है। अब और क्या होता है यहाँ पर, और के बारे में मेरे को कोई बताइए, इनमें डिफरेंस क्या होता है, ठीक है। और क्या होता है जल्दी से बताइए। और इज अ मिक्सचर, ठीक है। चलिए यहाँ पर जल्दी से बताइए। देखिए मैं आपको सीधी बात सीधा बताता हूँ एक चीज़ कि और क्या होता है, सीधा अगर दिमाग में आपको बिठाना है इसको, ठीक है। और मिनरल के भाग होता है, ठीक है, पर और वो होता है जो हमें प्रॉफिट के सेंस में कोई चीज़ खानी, जैसे प्रॉफिट के सेंस में जो चीज़ हम लोग लेने जाते हैं, निकालते हैं धरती से, प्रॉफिट सेंस में, बस इतना सा याद रखिएगा बस, ठीक है। कभी भी आपसे पूछेगा तो वो ये लाइन आपको समझा देगा, अगर स्टेटमेंट में भी क्वेश्चन में आएगा तो, ठीक है। हाँ बिल्कुल, यहाँ पर आपके जो प्रॉफिट सेंस में आता है उससे हम और कहते हैं, बस इतना दिमाग में रखिए। कोई अगर science से भी नहीं है तो वो भी बस इतना ध्यान रखे कि भैया मिनरल और और में क्या अंतर होता है, और क्या होता है, प्रॉफिट के सेंस में निकाला जाने वालों को कहते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, फ्री मेटल उसका आंसर था। चलिए यहाँ पे आपसे स्पर्म के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ पर, उम्मीद है आप लोग इसका आंसर दे पाएंगे। चलिए आपसे पूछा गया है कि एक शुक्राणु का एक सिरा मध्य भाग व पूंछ होती है, पूंछ का क्या उद्देश्य? अब बताइए कि एक शुक्राणु होता है, ठीक है, शुक्राणु होता है ऐसे टाइप का बना होता है, पीछे से एकदम टेल टाइप का होता है और ऐसे बड़ा होता है, ठीक है। आपको ये बताइए कि पीछे से ऐसे उसकी पूंछ क्यों होती है, ये पूछा गया आपसे। हाँ बिल्कुल, यहाँ पर कर रहे हैं पर आंसर तो कॉमन आ रहा है, कुछ लोगों के सी ऑप्शन आ रहे हैं। अरे होल्ड करने का काम क्यों करेगा, to catch hold the egg यहाँ पर कह रहे हैं कुछ लोग। बिल्कुल यहाँ पर जो लोग भी ए ऑप्शन कह रहे हैं, देखिए पूंछ जो होती है पीछे लहर, देखिए सांप भी चलता है तो कैसे लहरा लहरा के चलता है, पीछे से कैसे लहराता है यहाँ से। तो आपका सीधा आंसर है यहाँ पर कि वो फास्ट चलता है, ठीक है, मूव गति कर अंडे तक पहुंचना, बिल्कुल यहाँ पर ए वाला, ठीक है। अगर स्पर्म में अगर देखिए पूंछ नहीं होगी सबसे पहली बात तो, अगर वो छोटा होगा बड़ा होगा, अगर उसमें स्पीड नहीं होगी तो वो ओवरी को ब्रेक ही नहीं कर पाएगा, ठीक है। एक टाइम में एक ही स्पर्म जा पाता है अंदर, ठीक है, ओवरी को ब्रेक कर पाता है। बहुत सारे स्पर्म जा रहे हैं तो सभी इसको ब्रेक नहीं कर देंगे, यहाँ पे एक ही ओवरी को ब्रेक करके अंदर जाएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। एक टाइम पे एक ही जाता है, ऐसा नहीं है कि इकट्ठा घुसे और सबके सब पहुंच गए, ठीक है, एक ही स्पर्म एक ही टाइम पे जाता है। चलिए यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब एकदम कह रहे हैं आप लोग, क्या कह रहे थे कि मूव बिल्कुल यहाँ पे गतिशील तेजी के लिए होता है, सीधी बात है। चलिए यहाँ पर आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन के ऊपर। स्पर्म फॉर्मेशन, स्पर्म का जो फॉर्मेशन होता है उसको कंट्रोल कौन सा हार्मोन करता है? कंट्रोल लिख लीजिए, कंट्रोल कौन, स्पर्म फॉर्मेशन होता है, स्पर्म बनता है हमारा, तो उसको कंट्रोल कौन सा हार्मोन करता है? नोट कर लीजिए, हार्मोन के ऊपर क्वेश्चन है, ठीक है। एंड्रोजन, ठीक है, एंड्रोजन हार्मोन, नोट कर लीजिए इसको। एंड्रोजन हार्मोन कम होता है जो कि आपका टेस्टिस, टेस्टिस होता है उसके अंदर होता है, टेस्टिस होता है आपका बकायदा। और एग्जाम्पल के तौर से कौन सा हार्मोन लिख लीजिए आप, बाकायदा लिख लीजिए टेस्टोस्टेरोन, ठीक है। एस्ट्रोजन नहीं, एंड्रोजन, एस्ट्रोजन आपका फीमेल के अंदर होता है, ठीक है। एंड्रोजन यहाँ पर बिल्कुल सुरेंद्र जी बिल्कुल, और जो एस्ट्रोजन लिख रहे हैं वो फीमेल के अंदर होता है, ठीक है। हाँ बिल्कुल, यहाँ पर टेस्टिस के अंदर कौन सा होता है, टेस्टोस्टेरोन होता है। हमने पीछे ही क्वेश्चन करा है, उसे कंट्रोल कौन करता है कि कितना फॉर्मेशन होगा, एंड्रोजन कॉमन, एंड्रोजन हार्मोन करता है यहाँ पर, ठीक है। अब इतना काफ़ी है, इतना डिटेल इसके अंदर, बाकी और भी डिटेल है, कितना स्पर्म काउंट होता है, कितना होता है, कितने हेल्दी का होता है, स्पीड कितना है, 200 से 300 एम एम, ऐसा करके बहुत सारी चीज़ें उसमें, फिर छोड़े उसे आगे क्वेश्चन में बताएंगे हम लोग, क्वेश्चन आएगा तो। चलिए यहाँ पर बताइए, नया क्वेश्चन आपसे पूछा है, आपसे पूछा है, देखिए ये क्वेश्चन आपको जेल पेरी के अंदर आया था बाकायदा, मैं किसी का पेपर देख रहा था उसमें मेरे को मिला था ये क्वेश्चन, ठीक है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन मुझे मिला था, ठीक है। अब क्वेश्चन यही नहीं आ गया था, क्वेश्चन यही नहीं आ गया था, इससे रिलेटेड क्वेश्चन मिला था, ठीक है। कुछ तालाबों के ऊपर हरे रंग का आवरण होता है, ये किसकी वृद्धि के कारण होता है। अब यहाँ पे मैंने बाकायदा आपको प-, प-, बताया है इसके बारे में। एल्गी कह रहे हैं यहाँ पर, बिल्कुल यहाँ पे सही जवाब है। देखिए मैं आपको एक चीज, एल्गी यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है आपका बी वाला, ठीक है। पर एक एल्गी नहीं होता है, एक नहीं होता है, वो बहुत ऐसा पॉन्ड होता है आपका, तालाब होता है, उस पर हरा आवरण होता है, यहाँ पर ऊपर ऊपर ऐसे हरे हरे से होते हैं, ठीक है, ऊपर हरे हरे से ऐसे जमे होते हैं। जब इतने सारे एल्गी होते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, नोट कर लीजिए, बहुत ही अच्छा है। जब उसको हम क्या कहते हैं, एल्गी ब्लूम, ठीक है, ब्लूम लिख लीजिएगा, एल्गी एरा एल्गी ब्लूम, तब उसको एल्गी ब्लूम कहा जाता है। आपको नाम आएगा ऐसा, एल्गी ब्लूम के नाम से आएगा, तो उस पर भी टिक कर सकते हैं। एल्गी ब्लूम कहते हैं उसे जब बहुत सारे एल्गी यहाँ पर होते हैं, ठीक है। यही क्या करते हैं, ऑक्सीजन बढ़ा देते हैं, और फिर जब ये डेड हो जाते हैं, इनको जब बैक्टीरिया खाने लग जाता है तो क्या होता है, पानी में ऑक्सीजन की कमी होने लग जाती है, ठीक है, पानी में ऑक्सीजन की कमी होने लग जाती है, जिसकी वजह से वाटर पॉल्यूशन अंदर बढ़ जाता है, ठीक है। इन्हीं की वजह से ये मर जाते हैं, डिके होने लग जाते हैं, इनको खाने लग जाते हैं फिर बैक्टीरिया वगैरह। तो इस वजह से क्या होता है, ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, क्योंकि जब ये रहते हैं तो ऑक्सीजन बढ़ा रहता है, ये मरते हैं तो ऑक्सीजन की कमी होने लग जाती है, इस वजह से आपका वाटर पॉल्यूशन बढ़ जाता है। चलिए हुआ था, इनने देखिए कितनी होशियारी से लिख दिया है। चलिए यहाँ पर आगे चलते हैं के ऊपर। चलिए बिल्कुल एल्गी याद करिएगा, बहुत सारे जब एल्गी होते हैं उसे एल्गी ब्लूम कहा जाता है, एल्गी ब्लूम कहा जाता है, यहाँ पर ध्यान रखिएगा, बहुत सारे एल्गी होते हैं तब उसे एल्गी ब्लूम कहा जाता है। चलिए नया क्वेश्चन आ गया आपकी स्क्रीन पर, ये बताना है आपको, आपसे पूछा गया है वह अवस्था जब महिला मनुष्य शरीर पुनरुत्पादन के समान हो जाती है, जल्दी से बताए, the stage of which of the female human body is capital reproduction is called. Poverty यहाँ पे कह रहे हैं, कुछ लोग मोनोपोज कह रहे हैं। मोनोपोज कैसे होगा मेरे भाई? मोनोपोज तो जब स्थिति रुक जाती है बाकायदा, ठीक है। पॉवर्टी होता है, बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब है आपका, पॉवर्टी यहाँ पर कह रहे हैं, बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब है। यहाँ पर मुकेश जाट जी बिल्कुल सही जवाब है। अगर मोनोपोज की बात छेड़ी दी है आपने तो फिर ये आप सुन, मेंस्ट्रुअल साइकिल जो होती है, ठीक है, वो रुक जाती है, उसको उस स्टेज, उस अवस्था को, उस स्टेट को मोनोपोज कहा जाता है, ठीक है। और ये अराउंड फिफ्टी, फिफ्टी के आसपास होती है, लगभग पचास साल, ठीक है। फोर्टी, वैसे फोर्टी फाइव फिफ्टी कहते हैं, पर मेरे पास जो नोट है, डाटा है मेरे पास, उसमें फिफ्टी ईयर्स लिखा हुआ है, ठीक है। अराउंड फिफ्टी से यानी पचास साल का होने के बाद ये साइकिल रुक जाती है, उस स्टेज को हम कहते हैं मोनोपोज, ठीक है। बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब है, अराउंड फिफ्टी इन फीमेल, बिल्कुल यहाँ पे, हाँ बिल्कुल फीमेल तो लिखना पड़ेगा बाकायदा, बिल्कुल सही जवाब है यहाँ पर, हाँ बिल्कुल यहाँ पे सही है, ट्वेंटी एट मंथ, बिल्कुल यहाँ पे सही है, ट्वेंटी एट डेज पर मंथ, हाँ बिल्कुल सही, पचास साल बिल्कुल सही है, ठीक है। बाकी ठीक है, मैनार्च के बारे में, आर्च क्या होता है, मैनार्च क्या होता है, ठीक है, आ, नहीं पता मैनार्च को क्या कहते हैं, आप इंग्लिश में देख लीजिएगा, इससे रिलेटेड वर्ड है, आगे कभी मैं बताऊंगा, मोनोपोज के बारे में क्वेश्चन आएगा तो। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, नया क्वेश्चन है, थोड़ी थोड़ी डिटेल काफ़ी है क्योंकि ज़्यादा बता दिए जाएंगे एक ही क्वेश्चन में तो जो नोट करता होगा उसके लिए दिक्कत हो जाएगी, फिर उसकी क्या क्यूरियोसिटी जागेगी यार ये क्या होता है, फिर फिर ये इतना ही बताया जाता है जितना पेपर में आपके ज़्यादातर क्वेश्चन देखे गए, जब क्वेश्चन आए तो आप उसको टिक कर सकें, ठीक है। यहाँ पर बताइए, नया क्वेश्चन आपकी आंखों के सामने आ गया है, ठीक है। यहाँ पर बहुत ही बढ़िया सा क्वेश्चन आया है ये, चलिए आपसे पूछा गया है यहाँ पे ड्यूरिंग इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ वाटर, ठीक है, इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ वाटर बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, electrolysis of water, the gas bubbles form at the cathode. चलिए बहुत ही बढ़िया, देखिए कैथोड की बात है यहाँ पर, तो एनोड भी लिख लीजिए, एनोड लिख लीजिए और एक लिख लीजिए कैथोड, ठीक है, एक लिख लीजिए कैथोड, ठीक है। आपको बोला गया है कि गैस बबल फॉर्म्ड होते हैं और वो कहाँ पे जाते हैं, कैथोड पे जाते हैं। तो ध्यान रखिएगा अगर वो कैथोड पे जा रहे हैं, बस अगर कोई science बैकग्राउंड से नहीं है तो दिमाग नहीं लगाने का है, जब भी वो ड्यूरिंग इलेक्ट्रोलाइसिस वाटर देखेगा उसका तब दिमाग लगाना है, ठीक है। अगर कैथोड पे क्या उनसी चीज है, जब कैथोड पे जा रहे हैं बबल्स जा रहे हैं तो वो क्या होगा, हाइड्रोजन होगा, ठीक है, हाइड्रोजन इसका आंसर है क्योंकि। और अगर एनोड पे जा रहे हैं, जिसे हम पॉजिटिव चार्ज कहते हैं, कैथोड का हम नेगेटिव चार्ज कहते हैं, ठीक है, तो एनोड पे जा रहे हैं तो वो ऑक्सीजन के पास जाएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा, बस इतना नोट कर लीजिए अपनी कॉपी में, बस इतना काफी होता है, ठीक है। अब बाकी रॉड आपको तो पता है वहां पे कौन सी रॉड होती है, ग्रेफाइट रॉड होती है, ठीक है। एक पूरा डायग्राम होता है इसका बाकायदा कि एक मग होता है, ठीक है, उसके अंदर दो रॉड होती है ऐसी, ठीक है, उसके अंदर एक ग्रेफाइट रॉड होती है, ये बैटरी से कनेक्ट होते हैं, ये बैटरी से कनेक्ट होते हैं, ये कैथोड होती है जिसमें हाइड्रोजन होता है और ये एनोड होती है जिसपे ऑक्सीजन होता है, ठीक है। दिमाग में रखिएगा, हाइड्रोजन इसका आंसर है बिल्कुल बाकायदा। और कैथोड पे हाइड्रोजन होता है, एनोड पे ऑक्सीजन होता है, बस इतना ध्यान रखिएगा, नोट कर लीजिएगा, ड्यूरिंग इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ वाटर, ठीक है। अब जो भी लिखा होगा क्वेश्चन हम समझ जाएंगे, कैथोड की बात हुई तो हाइड्रोजन, ठीक है। अगर हाइड्रोजन यहाँ लिखा होता है तो किस पे जाते हैं, तो कैथोड ऑप्शन पे टिक कर देते हैं हम लोग। ग्रेफाइट रॉड होती है, बिल्कुल यहाँ पर सही कह रहे हैं मुकेश जाट जी। चलिए नोट करने वालों ने नोट कर लिया होगा बाकायदा, ठीक है। ये एक बैटरी से कनेक्ट होते हैं और भी बहुत सारे कंपोजिशन रिएक्शन है ये पूरी। चलिए बिल्कुल यहाँ पे डिकम्पोजिशन रिएक्शन होती है, ये इलेक्ट्रो डिकम्पोजिशन रिएक्शन होती है, उससे रिलेटेड मैंने आपको बताया है ये चीज। हाँ बिल्कुल हाइड्रोजन कह रहे हैं सोनम जी, बिल्कुल। नया की स्क्रीन पर आते हुए देखिए, आप लोग इतने टाइम अगर रुकते हैं, नॉन स्टॉप क्लास आप ही लोगों के लिए लगा रखी है, ठीक है, नॉन स्टॉप क्लास आप ही लोगों के लिए लगा रखी है कि इससे क्या हो रहा है, टाइम वेस्ट नहीं हो रहा है। जो 10-15 मिनट बीच में गैप हो जाता है कि हाँ 15-20 मिनट बाद क्लास है, फिर 15-20 मिनट बाद क्लास है, क्लास जब लेनी है तो इकट्ठा ले लो, ठीक है, इकट्ठा ले लो। अब जैसे हमारा तो प्रॉफिट ही होता, हम अगर ब्रेक में बनाए तो हर वीडियो अलग चलेगा हमारा, पर हम क्या कर रहे हैं, इसको लॉन्ग वीडियो में बना रहे हैं और हमारा टाइम भी बचा रहे हैं, आपका और भी ज्यादा टाइम बचा रहे हैं। स्लाइड बना रहे हैं, कितनी लंबी स्लाइड बनती है, एकदम कम से कम 150 स्लाइड बनती है। चलिए यहाँ पर बताइए, foundation of building and laid on a large area में रखी जाती हैं, क्यों? हाँ बिल्कुल यहाँ पे सही कहा, ठीक है, क्षेत्र में वृद्धि करने का बल प्रभाव कम हो जाता है, बिल्कुल यहाँ पे the effect of the force decreasing by the increasing of area, बिल्कुल यहाँ पे सही जवाब है आपका, यहाँ पर बी वाला ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब कहा है बहुत से लोग। संगीता जी बिल्कुल सही उत्तर, सुरेंद्र जी, सुरेंद्र जी और अंजलि जी है, अं, अं, संगीता जी है, यहाँ पे मुकेश जी है, बिल्कुल मतलब कुछ लोग मेरे को देख रहा हूं, मैं कंटिन्यूअसली कमेंट देख रहा हूं, मेरे को बहुत कम ही ऐसा लगा है कि उनके गलत आंसर आए हैं, सीरियसली बता रहा हूं मैं। और भी मेरा भाई कोई बंधु होगा वो नाराज नहीं होगा। चलिए यहां पर बताइए, आपसे पूछा गया है, उनके बहुत ज्यादा सही आंसर है। सर जी अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा है, थोड़ा सा नेट का इशू होगा आपकी तरफ से, नहीं तो इधर से कोई दिक्कत होती तो सभी को प्रॉब्लम होने लग जाती। मैं जूम कर देता हूं। और चलिए आपसे पूछा गया है यहाँ पर कि ड्रम स्टिक में ध्रुवगामी बीज और मादा रॉयदनार बीज दरस्तर क्षेत्रों में इनके द्वारा ले जाते हैं। जल्दी से बताएं, winged seed are drumstick and hairy seeds are are carried are distant place. चलिए यहाँ पर चलिए रोएदार बीज यहाँ पे ये लिखा हुआ बाकायदा आप लोग। चलिए एक मिनट रुक जाइए, आपके कमेंट फिर अटक गए हैं, आज पता नहीं कुछ ज्यादा ही नेट खराब चल रहा है। एनिमल कह रहे हैं यहाँ पर, कुछ लोग विंड कह रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। विंड यहाँ पे, वायु यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है आपका, बिल्कुल यहाँ पर डी वाला ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं, थोड़ी सी स्पीड हम बढ़ा लेते हैं, हमारे क्वेश्चन ज्यादा हैं क्योंकि। चलिए आपको बताना है क्रॉप के वाले, फसल में आप क्या समझते हैं, फसल के बारे में आप क्या समझते हैं, जल्दी से बताइए, फसल के बारे में आप क्या समझते हैं। थोड़ी सी अपन स्पीड तेज कर लेते हैं, फटाफट कर लेते हैं क्वेश्चन, क्योंकि क्वेश्चन पूरे कराने में, समझाने के चक्कर में थोड़ा सा आपका टाइम ज्यादा ले लेता हूं। चलिए यहां पर बताइए जल्दी से। वायु, हाँ बिल्कुल वायु सही कह रहे हैं कुलदीप यादव जी, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। चलिए यहाँ पर, और जो नहीं देख पाता है वीडियो पूरा तो वो थोड़ा थोड़ा करके देख लिया करे, पर एक दिन में एक वीडियो खत्म कर लिया करे अपना, ठीक है। चलिए यहाँ पे सभी लोग कह रहे हैं नहीं दिखाई दे रखा है, ठीक है, थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ। और चलिए यहाँ पर आ गया आपका आंसर, जल्दी से बताइए, सभी लोग आंसर कर रहे हैं यहाँ पर। बिल्कुल यहाँ पे जो लोग भी यहाँ पे डी ऑप्शन कह रहे हैं बिल्कुल उनका उत्तर डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब है आपका, डी वाला बिल्कुल सही जवाब है। फोर्थ वाला बिल्कुल यहाँ पे, बिल्कुल यहाँ पे क्रॉप्स के बारे में पूछा गया था, आप फसल के बारे में क्या समझते हैं, ठीक है दोस्तों। तो आपसे पूछा गया यहाँ पर बिल्कुल फसल के बारे में आप क्या है, चार ऑप्शन दिए गए थे आपको। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं यहाँ पर, ठीक है। आपसे पूछा है ब्लैक गोल्ड का पर्याय क्या है, जल्दी से बताइए। What is the refer to the black gold, black gold को क्या कहते हैं जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए। कोल, पेट्रोलियम, दोनों या ग्रेफाइट, जल्दी से बताइए ब्लैक गोल्ड के बारे में। देखिए अभी कल परसों ही हमने ब्लैक गोल्ड का क्वेश्चन करा था, अभी ये फिर आ गया यहाँ पर, पर क्वेश्चन अलग तरीके से आया, ये ध्यान रहेगा। ब्लैक गोल्ड ही पूछा उसने, लिखा अलग है। कोल कह रहे हैं यहाँ पर, ब्लैक गोल्ड में आप कोल कह रहे हैं, ठीक है मैं मान लेता हूं। कोयला यहाँ पर सभी लोग कह रहे हैं, ए और बी यहाँ पर कह रहे हैं सभी लोग, कुछ लोग ए और बी कह रहे हैं, कुछ लोग कोल कह रहे हैं, ठीक है। देखिए मेरे को तो पेट्रोलियम पता है, पर मेरे को थोड़ा सा डाउट हो रहा है क्योंकि आप लोग कोल कह रहे हैं तो ए और बी हो सकता है, बाकी पेट्रोलियम इसका राइट आंसर है, ध्यान रखिएगा पेट्रोलियम आपका राइट आंसर है, पर इसमें ऑप्शन में आपका ए बी दिया हुआ है तो मैं थोड़ा सा डाउट में हूँ, मैं आपको बताऊंगा, ठीक है, नोट कर लीजिएगा आप लोग। बाकी पेट्रोलियम इसका आंसर है बिल्कुल सही, कोल को थोड़ा सा एक बार चेक करना पड़ेगा, ग्रेफाइट नहीं होगा, ठीक है। बिल्कुल यहाँ पर पेट्रोलियम यहाँ पर राइट आंसर है इसका, ब्लैक गोल्ड के नाम से वैसे आपको पेट्रोलियम ही मिलेगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं यहाँ पर, हाँ बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल अंजलि यादव जी बिल्कुल, विकास पटेल जी बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है। चलिए यहाँ पर नया क्वेश्चन आ गया है। देखिए जेल पेरी के लिए अगर किसी को science कुछ ज़्यादा ही और अच्छी पढ़नी है, मैंने बहुत ज़्यादा डीप में पढ़ाया था, हाँ हाँ बिल्कुल ठीक है। तो आपको जेल पेरी की science भी आप लोग जाके देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, उसमें मैंने बहुत सारी चीज़ें और भी एक्सप्लेन करी जो मुझे अभी याद नहीं आती है, शायद आपको और पढ़ाते पढ़ाते याद आ जाए, पर वो वीडियो भी आपके एज अ टेस्ट के तौर पे आप लोग देख सकते हैं। चलते फिरते कहीं जा रहे हैं तो देख सकते हैं आप लोग वो वीडियो, नहीं तो वो जो 5000 क्वेश्चन हमने लिए हैं वो तो ज़रूर देखें आप लोग। 5000 जो क्वेश्चन हम पढ़ा रहे हैं आपको, जो नूतन मैम पढ़ाएगी वो तो ज़रूर देखिएगा, उससे बाहर तो जाने की कोई गुंजाइश ही नहीं है। चलिए आपसे यहाँ पे पूछा गया, यहाँ पे the device is use to measuring a force acting on a object is, कौन सा है वो? स्प्रिंग बैलेंस यहाँ पर कह रहे हैं, बैरोमीटर नहीं होगा यहाँ पर, ठीक है, बैरोमीटर नहीं होगा, बैरोमीटर नहीं होगा, ध्यान रखिएगा बैरोमीटर नहीं होगा। स्प्रिंग बैलेंस यहाँ पे अर्थात बिल्कुल सही जवाब है आपका सी वाला, बिल्कुल सही जवाब यहाँ पे सी ऑप्शन। थोड़ा सा चलिए यहाँ पर बिल्कुल ND Classes पे आपको आज या कल या परसों में या मंडे से तो बिल्कुल मिल जाएगा, जल्दी मिल जाएगा आपको बकायदा। आप सब्सक्राइब करके रखिए, आपको बकायदा वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। नूतन मैम शुरू कर रही हैं बकायदा। फ्रिक्वेंसी इज एक्सप्रेस, जल्दी से बताइए आवृत्ति को व्यक्त किया जा सकता है इसमें, जल्दी से बताइए किसमें, हर्ट्स में, सेकंड में, मीटर में, मीटर पर सेकंड में, किसमें किया जा सकता है, ठीक है। फ्रिक्वेंसी को एक्सप्रेस किसमें किया जा सकता है, बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है ये। अरे बिल्कुल गलत बात, कोई सेकंड लिख रहा है यहाँ पर, गलत बात, गलत बात, बिल्कुल यहाँ पे गलत बात। हर्ट्स में फ्रिक्वेंसी बिल्कुल हर्ट्स में, ठीक है, फिफ्टी हर्ट्स, फिफ्टी हर्ट्स में लिखा रहा है। कितनी फ्रिक्वेंसी से अर्थक्वेक आता है, ट्वेंटी लेस देन आता है, ट्वेंटी हर्ट्स से लेस देन आता है, ठीक है, लेस देन ट्वेंटी हर्ट्स। ये क्या है, फ्रिक्वेंसी बता रहा है वो उसकी। बिल्कुल यहाँ पर अपने ईयर कितनी सुन सकते हैं, ग्रेटर देन ट्वेंटी और ट्वेंटी थाउजेंड लेस तक, ठीक है। बिल्कुल यहाँ पर, यहाँ पर हर्ट्स, यहाँ पर बिल्कुल डी वाला आंसर है, ठीक है, हर्ट्स की यूनिट, ठीक है, यहाँ पर ओ, मतलब फ्रिक्वेंसी की यूनिट बताया, बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर नए क्वेश्चन के ऊपर। चलिए यहाँ पर आपसे पूछा गया है यहाँ पर नया क्वेश्चन, चलिए यहाँ पर बताइए जल्दी से, एक नया क्वेश्चन आपकी आंखों के सामने आ चुका है। चलिए अभी मैं लास्ट में आपसे पांच मिनट बाद दिक्कत हो मुझे बता दीजिएगा, ठीक है। मैं हमेशा, मेरे को अर्जुन सर बोल रहे हैं, सर बच्चे आपसे पूछते रहते हैं, ठीक है, मैं बच्चे तो नहीं बोलूंगा, दोस्त लोग आप लोग पूछते जवाब नहीं देता हूं। और क्वेश्चन अर्जुन सर ने मुझे बोला है कि लास्ट में एक दो मिनट आपसे पूछ लिया जाए कि क्या आप चाहते हैं। फ्यूज यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर सही जवाब है। देखिए एक बात, मैं जब जेल पेरी के लिए बता रहा था, किसी भाई ने मेरे से पूछा था सर लो मेल्टिंग फ्यूज क्यों लगा रहे हो यहाँ पर, ठीक है, लो मेल्टिंग पर आर यूज फॉर मेकिंग, किसके लिए, फ्यूज के लिए, ठीक है, फ्यूज के लिए। बोले फ्यूज होना है तो लो मेल्टिंग वाला फ्यूज बोलते हैं ना कि कोई चीज अगर वहां पे लो मेल्टिंग वायर यूज नहीं करेंगे हम लोग, लो मेल्टिंग चीज यूज, मेटल यूज नहीं करेंगे तो क्या होगा, शॉर्ट हो जाएगा। कहीं पे भी अपन ने बिजली उसमें करा तो शॉर्ट हो जाएगा, करंट सप्लाई बंद ही नहीं होगी, ठीक है। कहीं से भी अगर कुछ गड़बड़ होती है वहां जाके वो शॉर्ट हो जाता है। शॉर्ट क्यों होता है, वो फ्यूज हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्योंकि वो सप्लाई खत्म कर देता है, लो मेल्टिंग पॉइंट रहता है उसका, इसलिए तो वो फ्यू, उसका फ्यूज हो जाता है वो, तो उस वजह से वो बिजली जो भी चीज़ होती है करंट को आगे सप्लाई नहीं करता है और हम लोग शॉक से बच जाते हैं आगे जाके, क्योंकि फ्यूज हो चुका है वो चीज़। बिल्कुल बी वाला ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब कह रहे हैं आप लोग। थोड़ा सा दिक्कत चलता है, कुछ लोगों को दिखता नहीं है, क्या पता क्या हो जाता है, थोड़ा सा नेट में देखिएगा। देखिए एक अगर मेरे इधर से कोई दिक्कत होगी तो सबको प्रॉब्लम होने लग जाएगी, सभी लोगों को दिक्कत होने लग जाएगी, सभी को एक्स वाई जेड आप लोग जितने लोग देख रहे हैं सबको दिक्कत होने लग जाएगा। जी कुलदीप यादव जी बिल्कुल सही जवाब कह रहे हैं आप। चलिए हमारे क्वेश्चन यहाँ यहाँ पे खत्म हो चुके हैं। सभी लोग मुझे बता देंगे यहाँ पर किसी को कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई भी चीज़ हो तो जल्दी से मुझे बता सकते हैं। अब मैं आपके लिए कोई क्वेश्चन में कोई दिक्कत है, ठीक है, कोई चीज़ सुधारनी हो, कोई चीज़ सही करनी हो तो आप मुझे बोल सकते हैं, ठीक है। हाँ बिल्कुल यहाँ पे दिख रहा है सर जी, बिल्कुल यहाँ पर, यहाँ पर फ्यूज आपका आंसर है, बिल्कुल बी वाला उत्तर यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। चलिए यहाँ पर जल्दी से बताइए, यहाँ पर मैं आपसे पाँच मिनट के लिए यहाँ पर हूँ, मैं आपके पास, यहाँ पर आप लोग मेरे से पूछ सकते हैं। अब हमारे क्वेश्चन खत्म हो सकते हैं, क्वेश्चन हमारे खत्म हो चुके हैं, जो भी क्वेश्चन लगाने रुकता है उनके क्वेश्चन खत्म हो चुके हैं। सर जी शॉर्ट वीडियो कब बनाएंगे? बिल्कुल देखिए उसके लिए थोड़ा सा क्या दिक्कत है, तामझाम करना पड़ता है, सामने वीडियो के आना पड़ता है, सेटअप जमाना पड़ता है, तो वेट करिए, मैं बिल्कुल बना दूंगा, ऐसा दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। आपको लगातार मिलने लग जाएंगे शॉर्ट वीडियो। शॉर्ट वीडियो मैंने टॉपिक भी देख लिए हैं, आपको किस किस टॉपिक में दिक्कत हो रही है, और भी मेरे को याद होते जाएंगे। जैसे आज, आज मेरे को मिल गया है कंडक्शन वाला, कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन, ये वाला मिल गया है मेरे को, ठीक है। और स्टेट सॉलिड लिक्विड गैस में जब वो चीज़ें चेंज होती है, स्टेट चेंज करता है, वो गैस से सीधे लिक्विड में आ जाता है, लिक्विड से गैस में आ जाता है, ठीक है, चेंज इन मैटर में आ जाता है फॉर्म में, तो मैं वाली चीज़ें आपको बता दूंगा, ठीक है। और बताइए सर नेट प्रॉब्लम सही कर लीजिए। अरे मैं अभिषेक जी आपको एक चीज़ बताऊं, बहुत ही परेशानी है यहाँ पर नेट की, जहाँ हम हैं नेट का बहुत ही दिक्कत है। आप मानेंगे नहीं, जेल पेरी के टाइम में इतने लोगों ने हमें बोला कि सर सामने आके पढ़ाए, लाइव क्लास लें, बहुत दिक्कत है नेट का यहाँ पे, बहुत दिक्कत है। और मौसम ख़राब हो जाता है उसके बाद तो और भी ज़्यादा दिक्कत हो जाती है, तो थोड़ा सा तो मैनेज करके चलिए बस। अब यही चीज़ है यहाँ पर, ये चीज़ नहीं हो पाती है। सर जी पीडीएफ, पीडीएफ आपको Telegram group, कोई भी नया व्यक्ति है मैं बताना चाहूँगा, Telegram group पे मिलेगी पीडीएफ, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ND Classes के नाम से Telegram group है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। एनडी लिख के स्पेस दीजिएगा, क्लासेस आपको, और नहीं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है। बिल्कुल यहाँ पे उपेंद्र सिंह जी, बिल्कुल यहाँ पर क्या पूछ रहे हैं आप, चलिए जल्दी से बताइए।
अरे बिल्कुल ये गांव कस्बा है यहाँ पर, ये क्या ही बताऊं अब नाम हो यहाँ पे तो नहीं बता सकता मैं, आप फिर कभी बताऊंगा। वाले क्वेश्चन भी लेना है, वो एग्जाम हुए हैं, ठीक है, बिल्कुल मिल जाएंगे जो एग्जाम हुए हैं, आप कोई दिक्कत मत करिए। यहाँ पे उपेंद्र सिंह जी बिल्कुल, आप लोग क्या करिए, देखिए मैं आपको, आपको काम क्या दिया है आप लोगों को, सभी लोग आप ही लोग बताएंगे तभी तो पता चलेगा। देखिए eight two six nine one nine nine eight seven two ये नंबर मैंने आपको बोला है, ठीक है, ये मैंने आपको नंबर बोला है। आप लोग सभी लोग, अब सब लोग आप लोग मदद करेंगे तभी ये काम हो पाएगा। आपको क्वेश्चन चाहिए तो सभी लोग क्या करेंगे, या तो अपनी डिटेल्स शेयर कर दीजिए, अगर डिटेल्स नहीं शेयर करना चाहते हैं तो आप लोग स्वयं डाउनलोड करें vyapam की साइट से पीडीएफ को और उसे सेंड कर दे आप लोग इस नंबर पे, ये व्हाट्सअप नंबर है, इस पे आप लोग सेंड कर दीजिए। जब भी वीडियो बनाया जाएगा, कोई भी चीज़ जब नूतन मैम लाइव आएगी, उनने कहा है बाकायदा जो जो सेंड करेगा उनका नाम लिया जाएगा, उनको बाकायदा थैंक यू बोला जाएगा, ठीक है। और ये आपका कोई दिक्कत नहीं होगी, आपका एकदम मतलब प्राइवेट तौर पे रखा जाएगा, हम लोग पर्सनली हैंडल करेंगे उस चीज़ को, ठीक है। आप लोगों को कोई भी दिक्कत होगी, आपने कहा कि सर मुझे मैथ्स में बहुत दिक्कत है, तो आपको पर्सनली आपको मैथ्स वाले सेक्शन में डाल दिया जाएगा कि इन इनको मैथ्स में दिक्कत है। किसी ने हमें कहा कि सर मुझे सभी सब्जेक्ट में थोड़ा थोड़ा दिक्कत है, तो उनको ऑल सब्जेक्ट के सेक्शन में हमने डाल दिया है, ठीक है। तो हमें ऐसा माइंड में रहेगा किसको किस चीज़ में दिक्कत है, तो आप लोग अपना डिटेल्स भेज सकते हैं, या तो फिर अपना पीडीएफ जो डाउनलोड करेंगे आप vyapam की साइट से वो आप सेंड कर सकते हैं इस नंबर पे। तो आपको क्या हो जाएगा, सारे क्वेश्चन सब जगह से कलेक्ट हो जाएंगे, बाकायदा क्वेश्चन भी बन जाएंगे, बहुत सारी चीज़ें हो जाएगी, करंट अफेयर कैसे आए थे वो भी मिल जाएंगे आपको, ठीक है। तो अब एक एक करके तो किसी को नहीं बोलेंगे, इसलिए हमने बोल दिया आपको, तो आप लोग ऐसा कर सकते हैं। और जिसकी इच्छा हो वो तो इच्छा तो सभी की होनी चाहिए, ठीक है, ठीक है, बिल्कुल। यहाँ पर सभी लोग, और किसी को कोई दिक्कत हो तो बताइए, नहीं तो वीडियो हम एंड करें, नहीं तो बहुत ज़्यादा वीडियो लंबा हो जाएगा, तो सब सोचेंगे अरे इतना क्या पढ़ा दिया, ठीक है, नहीं तो वीडियो हम खत्म करते हैं यहाँ पर। चलिए दोस्तों वीडियो को हम एंड करते हैं। सभी लोग मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, खाते पीते रहिए, ठीक है। धन्यवाद आप सभी लोगों का यहाँ तक बने रहने के। आप सभी का दिन शुभ हो। Thank you.